सभी को नमस्कार, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं सुचित शुक्ला आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आपसे जैसा मैंने किया था वादा कि अब हम सब लोग इकोनॉमिक्स की एक बड़ी मास्टर सीरीज लेके आएंगे, और आप सभी लोगों ने कल की क्लास में खूब सारा कमेंट किया, लगभग सत्रह हजार बच्चों ने लगातार कमेंट किया मेरे भाई, सत्रह हजार बच्चों ने एक साथ बोला कि सर इकोनॉमिक्स की मास्टर सीरीज लेके आओ, इकोनॉमिक्स की मास्टर सीरीज लेके आओ। आप सभी के सामने मास्टर सीरीज तैनात है। आइए स्टार्ट करते हैं क्लास की। मेरे प्यारे दोस्तों, अभी हम लोग अगर बात करें तो अभी हम सब लोग पूरा का पूरा जो संगणक की जो इकोनॉमिक्स है ना, पूरा का पूरा इस पूरी वीडियो में बहुत अच्छे तरीके से हम लोग कोशिश करेंगे कि कंप्लीट करें और वो सारे क्वेश्चंस को भी जो एग्जाम में आए हैं उन सभी क्वेश्चंस को यहाँ पे सम्मिलित करेंगे। क्लास की शुरुआत करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों हम अपने एक चैप्टर से। उस चैप्टर का नाम है डिमांड, जिसको बोलते हैं क्या मेरे दोस्तों, मांग। क्या बोलते हैं? मांग। देखिए मांग जो है ना वो बेसिकली हमारे पास ये चार चीजों से डिसाइडेड की जाती है। मैं आपको थोड़ा सा क्विक रिविजन देता हूं कि बेसिकली डिमांड क्या होता है। अगर मैं बात करूं डिमांड जो है या मांग जो है वो बेसिकली चार चीजों से डिफाइन की जाती है। सबसे पहले बात क्या कि किसी वस्तु की प्राइस क्या है, उसकी पर्टिकुलर क्वांटिटी, और साथ के साथ उसकी फिर हमारे पास willingness to buy, willingness to buy, willingness to buy का मतलब होता है खरीदने की इच्छा। समझ में आया कि नहीं है? तो मतलब हम लोग बात करते हैं कीमत, दूसरा हमारे पास मात्रा, और इस तरीके से क्या हमारे पास आ, खरीदने की, खरीदने की इच्छा, और इस तरीके से यहां पे एक चौथा आता है हमारे पास, वो आता है टाइम पीरियड। क्या आता है बताओ? Time period. तो ये चार एलिमेंट एक बार जल्दी से अपने समय अवधि, क्या बोलोगे इसको? समय अवधि। तो अगर मैं बात करूं किसी भी वस्तु की जो डिमांड होती है ये बेसिकली चार बातों पर निर्भर करती है। चलो फास्ट बताओ, पहले कौन सी, कौन कौन से ऐसे चार फैक्टर हैं जिनपे किसी भी वस्तु की डिमांड निर्भर करती है? पहला हमारे पास प्राइस, क्वांटिटी, और हमारे पास तीसरा कौन सा बताओ, विलिंगनेस टू बाय, और चौथा कौन सा बताओ, टाइम पीरियड। अच्छा मैं आपसे बात पूछूं, मैंने कहा भाई किसी वस्तु की डिमांड कितनी है। अब अगर मैं बोलूं ये डिमांड की डेफिनेशन, डिमांड की जो डेफिनेशन, जो मांग की जो परिभाषा है, मांग की परिभाषा, इन चार शब्दों को अगर मैं जोड़ दूं तो कहीं ना कहीं मांग की परिभाषा बन जाती है। मैंने बोला कि भाई कल, कल मतलब क्या, टुमारो, है ना, कल मैं जो है दस पेन पचास रुपए के हिसाब से खरीदना चाहता हूं, तो कल दस पेन, तो कल हो गया समय, समय अवधि, और पचा, पचास रुपए के हिसाब से है ना दस पेन खरीदना चाहता हूं, खरीदने की इच्छा करता हूं, तो इसका मतलब क्या, ये चारों चीजें सेटिस्फाई हो रही है, तो ये हमारे पास क्या हो गया बताओ, ये जो लाइन है वो लाइन हमारी डिमांड कहलाएगी। तो यहां पे क्या हुआ, ये जो लाइन हमारे पास वो डिमांड कहलाएगी। तो यहां पर जो दस पेन है ये क्वांटिटी है जिस क्वांटिटी की मैं खरीदने की इच्छा रख रहा हूं कल, यानी समय अवधि, और किसके हिसाब से, किस कीमत के अनुसार, पचास रुपए के अनुसार। तो मेरे प्यारे दोस्तों अलग अलग कीमतों पर, सुनो मेरी बातों को ध्यान से, अलग अलग कीमतों पर एक उपभोक्ता अलग अलग मात्राओं की क्या करता है, एक खरीदने की जो इच्छा करता है एक समय अवधि में, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिमांड बोलते हैं। अच्छा, डिमांड को हमने क्लासीफाई किया हुआ है किसमें, बोलो जल्दी से फास्ट कमेंट करके मेरे प्यारे दोस्तों। डिमांड को क्लासीफाई किया हुआ है दो तरीके से, एक होता है दोस्तों इंडिविजुअल डिमांड, बोलो इंडिविजुअल डिमांड, और दूसरा होता है हमारे पास मार्केट डिमांड। अच्छा, इंडिविजुअल डिमांड क्या होता है, एक बार बोलो जल्दी से। इंडिविजुअल डिमांड जैसे ऐसी कोई डिमांड जहां पे एक वस्तु की मांग की गए हम, वो एक वस्तु की, एक, एक व्यक्ति की मांग आ, के बारे में हम लोग अध्ययन करते हैं।
एक व्यक्ति के व्यवहारों के बारे में अध्ययन करते हैं। अभी एक व्यक्ति के व्यवहार के बारे में अध्ययन करने का मतलब क्या हुआ, जैसा समझो कि मान के चलो मेरी, मेरे घर की डिमांड कितनी है, मेरे घर की डिमांड फॉर एग्जांपल हमारे पास पूरे, अगर मैं नोएडा की बात करूं तो पूरे नोएडा में हमारे पास लगभग हमारे पास एक हजार घर हैं, ठीक है। तो मान लो घर नंबर ए, घर नंबर बी, है ना, घर नंबर ए, तो घर ए की कितनी डिमांड है, घर बी की कितनी डिमांड है, घर सी की कितनी डिमांड है। मान लो घर ए की जो डिमांड है वो एक हजार यूनिट की है, घर बी की जो डिमांड है वो हमारे पास दो हजार यूनिट की है, घर सी की जो डिमांड है वो तीन हजार यूनिट की है। तो ये एक व्यक्ति की डिमांड के बारे में डिस्कस करता है या एक घर, मतलब एक घर के मांग के बारे में डिस्कस करता है। मार्केट डिमांड क्या होता है कि उस जगह में रहने वाले लोग, जितने भी लोग हैं, समझो ध्यान से, अगर मैं मार्केट डिमांड की बात करूं, बाजार रूपी मांग, इसको व्यक्तिगत मांग बोलते हैं। इसको अगर मैं बात करूं तो इसको हम सब लोग व्यक्तिगत मांग बोलेंगे, हिंदी वाले भी लिख, लिख लेना है, उसको हम लोग बोलते हैं बाजार रूपी मांग। क्या बोलते हैं? बाजार रूपी मांग। अब अगर मैं बात करूं बाजार रूपी मांग की, तो बाजार रूपी का मांग का मतलब क्या होता है? अगर, अगर मैं बात करूं नोएडा में, नोएडा में अभी हमारे पास मान लो ये तीन घर है, ए घर, बी घर, सी घर, ठीक है। अभी हजार घर छोड़ के मान लेते हैं, नोएडा में हमारे पास तीन घर है, ए, ए और बी और सी। तो ए ने मान के चलो ये हजार किलो का, हजार किलो चावल का डिमांड है, बी घर का दो हजार, दो हजार किलो का डिमांड है, तीन हजार, तीन हजार किलो का, का चावल का जो डिमांड है वो सी घर का है। तो अभी ए घर की डिमांड अकेले की, बी घर की डिमांड अकेले की, सी घर की डिमांड अकेले की, तो इन सब की जो डिमांड कहलाएगी वो इंडिविजुअल डिमांड कहलाएगी। बट जहां मैं मार्केट डिमांड की बात करूंगा तो बेसिकली चावल किसी एक वस्तु पे, किसी एक वस्तु, वस्तु कौन सी होगी, चावल, तो किसी एक वस्तु पे टोटल डिमांड कितनी है, तो घर ए की डिमांड, घर बी की डिमांड, घर सी की डिमांड, तो हमारे पास कितनी हो गई, एक हजार प्लस दो हजार प्लस तीन हजार। तो ये हम अगर, अगर हम बात करते हैं तीन दो पांच और एक छह, तो ये जो छह हजार आया, ये छह हजार रुपए हमारे पास इस चावल की टोटल डिमांड आएगी। तो हमारे पास सभी हाउस होल्ड, सभी घरेलू, मतलब अगर देखा जाए जैसे राजस्थान, अगर राजस्थान में जितने भी घर हैं, जितने भी उपभोक्ता हैं, जितने भी कंज्यूमर हैं, उन सभी लोगों की डिमांड, उन सभी लोगों की मांगों को प्लस कर दिया जाएगा, तो जो भी वैल्यू आएगी वो क्या होगी बताओ, वो मार्केट डिमांड आएगी। समझ में आ गया? किसी एक वस्तु पर, क्या बोला मैंने, किसी एक वस्तु पर जितने भी सभी लोग हमारे भारत देश में हैं, उस एक वस्तु पर कितनी मांग कर रहे हैं, वो एक मार्केट डिमांड कहलाएगी। बट पूरे भारत देश में रहने वाला कोई एक व्यक्ति, है ना, पूरे भारत देश में रहने वाला कोई एक व्यक्ति, एक घर, वो किसी एक वस्तु पे कितना मांग कर रहा है, वो इंडिविजुअल डिमांड कहलाएगा। तो ये individual demand, market demand clear हो गया। इसके बाद मेरे प्यारे दोस्तों, अब आइए हम लोग देखते हैं कि ऐसे कौन-कौन से फैक्टर हैं जो डिमांड को अफेक्ट करते हैं। फैक्टर अफेक्टिंग द डिमांड, चलो भाई जल्दी से बताओ, फैक्टर अफेक्टिंग द डिमांड। मैं चाहता हूं कि सभी लोग कमेंट भी करते रहो, चलो जितने भी सभी लोग लाइव हो ना मेरे भाई, सभी लोग कमेंट भी करते रहो। चलो स्टार्ट करें फैक्टर अफेक्टिंग द डिमांड. दोस्तों फैक्टर अफेक्टिंग द डिमांड सबसे पहला आता है हमारे पास price of the commodity. Price of the commodity समझते हो, वस्तुओं की अपनी कीमत, वस्तुओं की अपनी कीमत की वजह से डिमांड बढ़ता है घटता है। चलो देखते हैं कैसे।
प्राइस बढ़ेगा, बोलो, अगर प्राइस बढ़ेगा डिमांड बढ़ेगा, सॉरी प्राइस बढ़ेगा डिमांड घटेगा, और प्राइस घटेगा तो डिमांड बढ़ेगा। तो आप लोग इसको लिख, लिख सकते हैं क्या कि अगर हमारे पास प्राइस बढ़ेगा तो हम लोग बोल सकते हैं क्या डिमांड यहाँ पे घटेगा, पक्का ना, डिमांड घटेगा। और इसी तरीके से अगर हमारे पास अगर प्राइस बढ़ेगा, सॉरी अगर प्राइस मान के चलो अगर घटेगा तो प्राइस के घटने से हम लोग बोल सकते हैं क्या कि वस्तु की जो डिमांड होगी वस्तु की डिमांड बढ़ेगी, पक्का। नेक्स्ट होता है हमारे पास देखो क्या, price of the related goods. क्या होगा, price of the related goods. क्या होता है भाई, price of the related goods क्या होता है, संबंधित, संबंधित वस्तुओं की कीमत। मैं हिंदी में बोल रहा हूं, आप लोग नोट डाउन किया करिएगा जो हिंदी वाले स्टूडेंट है। Price of the related goods का मतलब क्या हुआ, संबंधित वस्तुओं की कीमत। अब यहाँ पे जो रिलेटेड गुड्स होंगे वो दो प्रकार के होंगे, एक होता है सब्स्टिट्यूट गुड्स होता है और एक होता है कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स होता है। होता है कि नहीं होता? एक होता है सब्स्टिट्यूट गुड्स, एक होता है कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। सब्स्टिट्यूट गुड्स क्या होता है, ऐसे वो गुड्स जो एक दूसरे को रिप्लेस कर सकते हैं। जैसे हमारे पास जैसे tea and coffee, tea and coffee जो होता है ये सब्स्टिट्यूट गुड्स होता है, ठीक है। जैसे सपोज अगर टी की अगर कीमत है दस रुपए, कॉफी की कीमत है दस रुपए, अचानक जो है कॉफी की प्राइस बढ़ जाती है, दस से बारह हो जाती है। जैसे ही कॉफी की कीमत बढ़ी तो कॉफी की कीमत बढ़ने से ऐसे वो उपभोक्ता जो कॉफी का उपभोग कर रहे थे, ऐसे वो उपभोक्ता जो कॉफी का उपभोग कर रहे थे, वो सारे के सारे उपभोक्ता इसकी कीमत को बढ़ने से इसकी जो डिमांड होगी इस चाय की बढ़ जाएगी, डिमांड चाय की बढ़ जाएगी। ऐसा क्वेश्चन ये संगणक में पूछा गया, इस पैटर्न के जो क्वेश्चन हैं ये संगणक के एग्जाम में दोस्तों पूछा गया, तो मेक श्योर कि आपकी बड़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग रहे। तो अगर मैं बात करूं इस केस में हमारे पास जो चाय की डिमांड क्या हो जाएगी बताओ, बढ़ जाएगी। कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स ऐसे गुड्स होते हैं जो एक दूसरे के, हम लोग बोल सकते हैं इनको पूरक वस्तु बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पूरक वस्तु बोलते हैं। हिंदी इंग्लिश दोनों पढ़ा रहा हूं मैं। सब्स्टिट्यूट गुड्स को क्या बोलते हैं, प्रतिस्थापन वस्तु बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्रतिस्थापन वस्तु। अच्छा, पूरक वस्तु की क्या खास बात होती है, ये एक दूसरे पर निर्भर होते हैं, एक दूसरे के एक, एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। जैसे पेन और इंक हो गया, कार और पेट्रोल हो गया। तो मेरे प्यारे दोस्तों अगर पेट्रोल की डिमांड, पेट्रोल की कीमत बढ़ेगी तो पेट्रोल की कीमत बढ़ने से कार की जो डिमांड हो जाएगी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। है कि कोई भी कोई कोई जो है पेट्रोल वाली कार को कोई भी डिमांड बहुत कम से कम करेंगे, समझ में आया कि नहीं है? तो इसी तरीके से अगर मान के चलो पेट्रोल की कीमत बहुत कम हो गई तो हर कोई कार की डिमांड करेगा, इसका मतलब क्या, कार की डिमांड बढ़ जाएगी। तो देख लो, देख रहे हो यहाँ पे कि जो पेट्रोल एक की डिमांड, एक की कीमत बढ़ने से कैसे दूसरे वस्तु के डिमांड बढ़ रही है, घट रही है, ये आप लोगों को मैंने आपको समझा दिया। तीसरा हमारे पास जो फैक्टर आता है, तीसरा जो फैक्टर आता है उसको बोलते हैं इनकम ऑफ द कंज्यूमर. मेरे प्यारे दोस्तों इनकम ऑफ द कंज्यूमर, उपभोक्ता की आय, लिखिएगा हिंदी में उपभोक्ता की आय। उपभोक्ता की आय में देखो होता क्या है इसमें, यहाँ पे इनकम और क्वांटिटी डिमांडेड में, इनकम और क्वांटिटी डिमांडेड, दोस्तों इनकम और क्वांटिटी डिमांडेड में कैसा संबंध होता है दोस्तों, धनात्मक संबंध, संबंध होता है। अब आप कहोगे सर जी धनात्मक संबंध का मतलब सर क्या होता है? सर अगर इनकम बढ़ेगी तो डिमांड बढ़ेगा, अगर सर इनकम घटेगी तो डिमांड घटेगा। क्या बोल रहा हूं सुनो ध्यान से, अगर इनकम बढ़ेगी तो डिमांड बढ़ेगा, आप सभी की इनकम अगर बढ़ेगी तो डिमांड ज्यादा करोगे, इनकम जैसे ही घटेगी तो डिमांड कम से कम करोगे। सो इनकम और हमारे पास कहीं ना कहीं क्वांटिटी डिमांडेड में कैसा संबंध होता है, एक धनात्मक संबंध होता है। दोस्तों चौथी अगर मैं बात करूं वो होता है हमारे पास टेस्ट एंड प्रेफरेंस। क्या होता है टेस्ट एंड प्रेफरेंस? स्वाद व प्राथमिकता।
लिख लो हिंदी वाला स्टूडेंट, स्वाद व प्राथमिकता। चलो भाई बहुत बढ़िया। तो हमारे पास नेक्स्ट आता है, उसको बोलते हैं टेस्ट एंड प्रेफरेंस, और उसका आंसर होता है क्या, स्वाद व प्राथमिकता। चलो ठीक है, तो मेरे प्यारे दोस्तों स्वाद व प्राथमिकता मतलब क्या, जिस भी वस्तु पे बहुत अच्छा स्वाद, जिस वस्तु पे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, अचानक उस वस्तु की डिमांड बढ़ जाती है, और जिस वस्तु का टेस्ट नहीं होता तो चाहे वो कितनी भी प्राइस रहे उस मैटर, उस पर मैटर नहीं करता, उसकी, उसकी डिमांड घट जाती है। तो जिसका जितना अच्छा टेस्ट या कंज्यूमर को जितना अच्छा टेस्ट लग रहा है उसकी डिमांड ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी, ऑब्वियस सी बात है। और टेस्ट कम है तो हमारे पास कहीं ना कहीं क्या होगा, लो टेस्ट है या बेकार टेस्ट है तो कहीं ना कहीं डिमांड भी कम हो जाएगी। ये एक बात बताइए, future expectation about the prices, future expectation, तो यहाँ पे भविष्य में जो है कीमतों की जो है एक प्रकार से भविष्य में कीमतों के बढ़ने या वह घटने की संभावना, तो भविष्य में कीमतों को, भविष्य में कीमतों की बढ़ने व घटने की संभावना, तो future expectation, future expectation about the prices. मेरे प्यारे दोस्तों future expectation about the prices का मतलब क्या होता है पता है आपको कि भाई अभी एक बात को, इस बात को समझो कि अगर मान के चलो हमें ये पता, हमें ये पता लगता है कि जो भविष्य में इस वस्तु की कीमत बढ़ सकती है, मान के चलो पता लग रहा है कि भविष्य में पेट्रोल की कीमत बहुत अधिक बढ़ सकती है, तो आज ऑटोमेटिकली डिमांड बढ़ जाएगी, सभी लोग पेट्रोल पंप पे पहुंच के डिमांड, अपनी डिमांड को रखेंगे। बट अगर लग रहा है कि भविष्य में उस पेट्रोल की कीमत गिर जाएगी भाई, तो अभी जो पेट्रोल डलवाने वाला भी होगा ना वो भी पेट्रोल नहीं डलवाएगा। क्यों? क्यों नहीं डलवाएगा? क्योंकि लग रहा है कि भविष्य में पेट्रोल की कीमत क्या हो जाएगी, गिर जाएगी, तो हम लोग चल ठीक है भविष्य में डलवा लेंगे, तो अभी करंट में हमारी डिमांड क्या हो जाएगी, फॉल हो जाएगी। तो हमारे पास डिपेंड करता है क्या कि भविष्य में उसकी कीमत कितनी है, तो भविष्य में कीमत क्या होने वाली, गिरने वाली है या बढ़ने वाली है, उसके वजह से भी हमारी डिमांड कहीं ना कहीं निर्धारित की जाती है। समझ गए दोस्तों? अब आइए अगर मैं बात करूं अगला, अगला हमारे पास जो कॉन्सेप्ट होता है उसको बोलते हैं लॉ ऑफ डिमांड। क्या होता है भाई हमारे पास लॉ ऑफ डिमांड? मेरे प्यारे दोस्तों लॉ ऑफ डिमांड क्या होता है? लॉ ऑफ डिमांड का मतलब होता है मांग का नियम। अब मुझे लगता है कि मांग का नियम आप सभी को पता होगा, तो थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। देखिए आपको पता है कि प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड में एक नेगेटिव रिलेशन होता है, है ना। प्राइस बढ़ेगी डिमांड बढ़ेगा, सॉरी प्राइस बढ़ेगा डिमांड घटेगा, और प्राइस घटेगा तो डिमांड बढ़ेगा। तो there is a negative relationship between price and quantity demanded of a commodity. क्या बोलोगे मेरे प्यारे दोस्तों? There is a there is a negative, लिखो जल्दी से मेरे साथ साथ, नेगेटिव रिलेशनशिप। तो हमारे पास कहीं ना कहीं नेगेटिव रिलेशनशिप होता है, आप लोग इसको लिख सकते हैं क्या, ऋणात्मक, ऋणात्मक संबंध होता है दोस्तों। ऋणात्मक क्या होता है, संबंध होता है। तो चूंकि ऋणात्मक संबंध होता है किसके बीच में, कीमत व मात्रा के बीच में, कीमत प्राइस एंड क्वांटिटी डिमांडेड। मेरे प्यारे दोस्तों कीमत और मात्रा जो मांग, मांग की गई मात्रा है उसमें एक ऋणात्मक संबंध होता है। अब यहां पे एक शब्द लिखना है, क्या, सैटर्स पैरिबस या keeping other factor remaining constant. क्या बोलता है ये, keeping other factor remaining constant. मेरे प्यारे दोस्तों अदर फैक्टर रिमेनिंग क्या होने चाहिए बताओ, कांस्टेंट, कि अन्य कारक क्या होंगे, एक प्रकार से स्थिर होंगे। तो दोस्तों अन्य कारक स्थिर होने का मतलब क्या होता है, keeping other factor remaining constant, अन्य कारक स्थिर होने का मतलब क्या होता है, अन्य कारक स्थिर होने का मतलब ये होता है कि भैया ये जितने भी मैंने फैक्टर बचाए हुए हैं, जो चेंज होना चाहिए वो सिर्फ प्राइस ऑफ द कमोडिटी, मतलब कीमत बढ़े कीमत घटे, कीमत बढ़े कीमत घटे ये तो चल जाएगा, बाकी इनकम में कोई चेंज नहीं होना चाहिए। रिलेटेड गुड्स, संबंधित वस्तुओं की कीमत में कोई चेंज नहीं होना चाहिए। जो स्वाद व प्राथमिकता, टेस्ट एंड प्रेफरेंस है, वो भी चेंज नहीं होना चाहिए, वो भी कांस्टेंट होना चाहिए। और फ्यूचर जो भविष्य में जो कीमतें जो बदलाव होने वाली हैं उसमें भी कोई चेंज नहीं होना चाहिए। मतलब ये कहना चाहता है कीमत चाहे बढ़े चाहे कीमत घटे, तो कीमत के बढ़ने घटने से ही वहां पे लॉ ऑफ डिमांड काम करेगा, बाकी उन सब पे लॉ ऑफ डिमांड काम नहीं करेगा। दोस्तों समझ में आ गया? दोस्तों आप सभी को समझ में आ गया? कोई डाउट है आप लोग मुझे जरूर बताओ। अब यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट बात ये पूछा जाता है, ये एक प्रश्न बहुत यहां से, मतलब वस्तुओं के प्रकार, वस्तुओं के प्रकार हमारे पास मेनली तीन प्रकार के किए जाते हैं। ये होता है हमारे पास एक नॉर्मल गुड्स, एक नॉर्मल गुड्स, दूसरा होता है हमारे पास इंफीरियर गुड्स, है ना, इंफीरियर गुड्स होता है, और तीसरा होता है हमारे पास गिफन गुड्स। क्या होता है बताओ? गिफन गुड्स होता है। आज आप सब लोग एक विद्यार्थी हैं मेरे प्यारे दोस्तों, आप आज सब लोग आप क्या हैं, एक विद्यार्थी, आपकी इनकम नहीं है, बुरा मत मानिएगा मेरी बातों का, आप एक विद्यार्थी हैं, आपकी इनकम उतनी नहीं है। तो अभी मान के चलिए कि आप भी इस समय मान के चलो आप छोटा मोटा ट्यूशन पढ़ा के, छोटा मोटा ट्यूशन पढ़ा के आप महीने का पांच हजार रुपया कमा लेते हैं, महीने का पांच हजार रुपए महीने आप लोग कमा लेते हैं। दोस्तों इस पांच हजार महीने पे आप घी जो यूज करते हैं ना, वो डालडा घी यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? डालडा घी। राजस्थान वाले स्टूडेंट हालांकि डालडा घी यूज कर ही नहीं सकते, क्योंकि घी का जो है एक प्रकार से ना बोलते हैं ना कि मालिक ही वही कहलाते हैं, क्योंकि खूब सारा दूध दही देसी घी तो वही होता है, बट कोई दिक्कत नहीं। तो इंफीरियर गुड्स क्या, अभी यहाँ पे देखो पांच हजार उनका महीने का गुड्स है, आज उनके पास पर्याप्त उतनी इनकम नहीं है, आज उनके पास उतनी पर्याप्त इनकम नहीं है, जिसकी वजह से ये जो डालडा घी यूज करते हैं। दोस्तों आप सभी को पता है डालडा घी कैसा गुड्स होता है, एक लो क्वालिटी का गुड्स होता है दोस्तों, लो क्वालिटी का गुड्स होता है। अब अगर मैं बात करूं आज क्यों आपकी, आप क्यों डालडा घी यूज कर रहे हो, क्योंकि आपका जो इनकम है वो कहीं ना कहीं क्या है, नेगेटिव है, ऋणात्मक है, तो इसका नेगेटिव इनकम इफेक्ट होता है। तो ऐसे वो गुड्स, ऐसे वो गुड्स जिस पे नेगेटिव इनकम इफेक्ट हो, लो क्वालिटी गुड्स हो, है ना, तो ऐसे वो गुड्स इंफीरियर गुड्स कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं वो दोस्तों? इंफीरियर गुड्स कहलाते हैं। समझ गए? अगर मैं बात करूं आगे, आपकी एग्जाम में नौकरी, मतलब आप, आप एग्जाम देते हो संगणक का, सिलेक्शन हो जाता है, अचानक मान लीजिए कि आपका जो वेतन हो जाता है पचास हजार रुपए महीने हो जाता है, आपकी महीने की पचास हजार हो जाती है, महीने की सैलरी जो हो जाती है पचास हजार, तो पांच हजार से पचास हजार। अभी आप बिल्कुल प्योर देसी घी यूज करोगे, देसी घी वो भी एकदम प्योर क्वालिटी का, हंड्रेड परसेंट देसी, हंड्रेड परसेंट वाला, तो इसका मतलब क्या, ये क्या हो गया, ये एक, एक प्रकार से हाई क्वालिटी के गुड्स हो गई भाई, ये अचानक से क्वालिटी इसकी जो गुणवत्ता हो गई, क्या हो गई, हाई क्वालिटी के जो गुड्स हो गए। अच्छा ये कैसे हुआ, जब आपकी इनकम बढ़ी तो इनकम बढ़ने का मतलब क्या हुआ कि एक प्रकार से आपकी जो इनकम इफेक्ट हुआ वो कैसा हुआ, पॉजिटिव इनकम इफेक्ट हुआ। बोलो ना यार जल्दी से फास्ट, आपकी इनकम बढ़ने का मतलब क्या हुआ, इसका पॉजिटिव इनकम इफेक्ट हुआ। तो इनकम के बढ़ने से, पॉजिटिव इनकम इफेक्ट होने से अच्छी गुणवत्ता की वस्तुओं को हम लोग उपभोग करते हैं। ऐसी वस्तु हमारे पास सामान्य गुड्स, यानी हमारे पास क्या बोलेंगे हम लोग, नॉर्मल गुड्स बोलेंगे। क्या बोलते हैं, नॉर्मल गुड्स बोलते हैं। अब ऐसे वो गुड्स जो बहुत ही ज्यादा लो क्वालिटी के होते हैं, हम लोग बोल सकते हैं क्या, एक तो लो क्वालिटी, एक बहुत ज्यादा लो क्वालिटी, अंतर है भाई, एक लो क्वालिटी, एक बहुत ज्यादा लो क्वालिटी। जैसे हमारे पास अगर मैं बात करूं जैसे कोर्स ग्रेन, तो हमारे पास जैसे कोर्स ग्रेन हो गया, तो कोर्स ग्रेन में हमारे पास कौन कौन सी चीजें आ गई, जैसे हमारे पास जो मोटे अनाज है, जो मेरे प्यारे दोस्तों मोटे अनाज हैं, जैसे अगर मैं बात करूं जैसे ज्वार है, बाजरा है, ज्वार है और बाजरा है, ये सब किसमें आते हैं बताओ दोस्तों, ये गिफन गुड्स में आते हैं। और मेरे प्यारे दोस्तों इन पे कभी भी हमारे पास जो लॉ ऑफ डिमांड है इस पे वर्क नहीं करता, लॉ ऑफ डिमांड इस पे वर्क काम नहीं करता एक प्रकार से। क्यों नहीं करता? क्योंकि गिफन गुड्स की खास बात ये होती है कि अगर इनकी प्राइस बढ़ेगी तो इनकी प्राइस बढ़ने से जो, जो डिमांड भी है मेरे प्यारे दोस्तों वो डिमांड भी बढ़ जाती है। और आ, अगर इनकी प्राइस अगर मेरे प्यारे दोस्तों ऐसे वो वस्तु प्राइस के गिरने से जो डिमांड है वो भी उनकी क्या हो जाती है बताओ, गिर जाती है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात कि वो ऐसे वस्तु कौन कौन से हैं, जैसे ज्वार बाजरा, ये सारी चीजें जो मोटे अनाज को गुड्स होते हैं, लॉ ऑफ डिमांड पे वर्क भी नहीं करता। और मेरे प्यारे दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात ये होता है कि इनके ये जो होते हैं ये बहुत ही ज्यादा वेरी लो क्वालिटी के गुड्स होते हैं, बहुत ही ज्यादा वेरी लो क्वालिटी के गुड्स होते हैं, बहुत मतलब कम गुणवत्ता वाले, बहुत ही ज्यादा, हिंदी में लिखिएगा इसको, हिंदी में क्या लिखोगे, कम गुणवत्ता वाले गुड्स ये कहलाते हैं। और ये कब होगा, जब जब एक इंसान की बिल्कुल इनकम खत्म हो जाती है, बिल्कुल इनकम खत्म हो जाती है या उसकी इनकम बिल्कुल ना के बराबर होती है, तब वो इस प्रकार के लो क्वालिटी निम्न गुणवत्ता वाले वस्तुओं का इस्तेमाल करता है, तो हाईली नेगेटिव इनकम इफेक्ट होता है। क्या लिखोगे, हाईली नेगेटिव इनकम इफेक्ट होता है। तो ऐसे वस्तु जहां पे हाईली नेगेटिव इनकम इफेक्ट होता है वो सारी चीजें गिफन गुड्स में आती हैं। और इसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, गिफन पैराडॉक्स बोला करते हैं। क्या बोलते हैं, गिफन पैराडॉक्स बोला करते हैं। इस पर लॉ ऑफ डिमांड इसलिए वर्क नहीं करता क्योंकि लॉ ऑफ डिमांड क्या कहता है, प्राइस बढ़ेगी डिमांड घटेगी। बट ये क्या कहता है भाई, अगर प्राइस बढ़ेगी तो डिमांड बढ़ेगी। तो इसका एग्जांपल भी मैंने लिखा हुआ है, तो ये गिफन गुड्स है। तो यहाँ पे बहुत सारे विद्यार्थियों को बहुत सारा डाउट रहता है नॉर्मल गुड्स, इंफीरियर गुड्स और गिफन गुड्स में। बाकी कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स, सब्स्टिट्यूट गुड्स मतलब पूरक वस्तु या प्रतिस्थापन वस्तु, ये मैंने आपको अच्छे तरीके से समझा दिया। एक बार मैं स्क्रीन से हटता हूं, नोट डाउन कर, करना है तो आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। आगे बढ़े दोस्तों, आगे बढ़ते हैं हमारे पास। अब हमारे पास एक अगला जो आता है उसको बोलते हैं क्या, चेंज और शिफ्ट इन डिमांड। दोस्तों एक अगला आता है हमारे पास चेंज, है ना, चेंज और हम लोग बोल सकते हैं क्या, हाँ अगर मैं बात करूं movement, movement, movement and shift in demand. अब मूवमेंट और शिफ्ट की बात करते हैं तो movement in shift in demand curve, एक अच्छा इंपॉर्टेंट चीज आ गया हमारे पास, मूवमेंट और शिफ्ट इन डिमांड कर्व। ये क्या होता है समझो दोस्तों, मैंने आपको हालांकि पहले बताया हुआ था एमसीक्यू में कि ये मूवमेंट का मतलब क्या होता है। मूवमेंट का मतलब होता है एक प्रकार से गति। क्या होता है, गति। जैसे ये कोई एक ए व्यक्ति है, ए इसी लाइन पे गया, वापस इसी लाइन पे आया, वापस इसी लाइन पे गया, वापस इसी लाइन पे आया, इसको बोलते हैं मूवमेंट। क्या बोलते हैं, मूवमेंट यानी गति। बट अगर मैं बात करूं यहां, जब मैं शिफ्ट की बात करूंगा तो शिफ्ट में अगर ए है, ए अगर इस लाइन पे है तो इस लाइन से अगर वो इस लाइन पे आ जाता है या इस लाइन से इस लाइन पे चला जाता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, शिफ्ट बोलते हैं। ठीक है, शिफ्ट को बोलते हैं बदलाव। तो बदलाव मतलब क्या, लाइन की बदलाव, लाइन जो है बदल गई, बट गति में क्या होगा, एक ही लाइन पे आगे पीछे वो करेगा। तो ये हमारे पास मूवमेंट और शिफ्ट की कहानी है। दोस्तों ये बात आप सभी को पता लग गया कि नहीं। अब आइए हम लोग बात करें, जब हम लोग demand curve, movement along demand curve, movement along demand curve. अगर मेरे प्यारे दोस्तों, अगर मैं डिमांड कर्व की अगर मैं मूवमेंट की बात करूंगा दोस्तों, मूवमेंट अगर मैं बात करूं मांग वक्र में गति, क्या लिखोगे, टॉपिक लिख लीजिएगा दोस्तों, मांग वक्र में गति। तो अभी मैं मांग वक्र में गति की बात करूंगा तो देखो क्या कहलाएगा, सुनना ध्यान से। अगर मैंने यहाँ पे डिमांड कर्व बनाया, फॉर एग्जांपल मैंने डिमांड कर्व बनाया, ये डिमांड कर्व है फॉर एग्जांपल, ठीक है, ये demand curve, D is demand curve, ये आपका एक्स एक्सिस पे क्वांटिटी डिमांडेड और ये एक्सिस वाई एक्सिस पे हमारे पास प्राइस हो गया, पक्का।
अभी आप देखोगे यहाँ पे देखो क्या, ये जस्ट सपोज ये पॉइंट है, तो ये पॉइंट है तो हमने ये क्या कर दिया, ये OQ कर दिया, ये ओपी प्राइस कर दिया, ये ई पॉइंट कर दिया। देखो अभी हमारे पास अचानक हमने प्राइस बढ़ा दी, प्राइस के बढ़ाने से जैसे ही प्राइस बढ़ा दी तो प्राइस के बढ़ाने से आप देखोगे क्या डिमांड हमारे पास कम हो गई। प्राइस के बढ़ाने से डिमांड हमारे पास क्या हो गई, कम हो गई। बोलो ना यार, पहले जो डिमांड थी वो OQ यूनिट थी ओपी प्राइस पे, ओपी प्राइस पे OQ यूनिट डिमांड थी। जैसे हमने प्राइस बढ़ा दी, ओपी से ओपी वन कर दी, प्राइस के बढ़ाने से डिमांड कम हो गई, OQ से OQ वन हो गई। तो डिमांड कम हो गई मतलब क्या, हमारे पास ई से हमारे पास आर पे चला गया, तो ये जो ऊपर गया है उसको बोलते हैं कॉन्ट्रेक्शन इन डिमांड। क्या बोलते हैं दोस्तों, कॉन्ट्रेक्शन इन डिमांड बोलते हैं। और कॉन्ट्रेक्शन इन डिमांड को हम लोग संकुचित मांग बोलते हैं। क्या बोलते हैं, संकुचित मांग। हिंदी में भी लिख लीजिएगा, संकुचित मांग बोला करेंगे। दूसरा अगर मैं बात करूं दोस्तों, दूसरा अगर मैं बात करूं हमारे पास देखो ये हमारे पास सपोज ये डिमांड करवा गया। अब इसके बाद अगर मैं बात करूं यहाँ पे ये एक्स हो गया, ओ हो गया, वाई हो गया, ये क्वांटिटी डिमांड हो गया, क्वांटिटी डिमांडेड, और यहाँ पर हमारे पास देखो प्राइस। अब देखो ये डिमांड कर्व है दोस्तों। अभी मैं यहाँ पे अगर मैं मांग, मांग वक्र मांग कर दिया मैंने, अब अचानक क्या हुआ समझो, ये ओपी हो गया, ये हमारे पास ओ क्यू हो गया, अचानक प्राइस गिर जाती है। प्राइस के गिरने से आप लोग देखो, प्राइस के गिरने से पहले डिमांड कितनी थी इस ओपी यूनिट पे, प्राइस पहले ओपी यूनिट पे डिमांड कितनी थी OQ। अचानक प्राइस फॉल होती है, प्राइस फॉल, प्राइस गिर गया ओपी से ओपी वन, और प्राइस के गिरने से जो डिमांड हो गई वो अचानक कितनी हो गई, बढ़ गई। तो हमारे पास देखो ये डिमांड बढ़ गई ना, तो जो डिमांड जो बढ़ी है यहाँ पे, ये मान के चलो ये ई है, तो यहाँ पे मान लो आर है, तो जो डिमांड बढ़ी है तो इस डिमांड के बढ़ने को बोलते हैं हम लोग एक्सपेंशन इन डिमांड। क्या बोलते हैं, एक्सपेंशन इन डिमांड। अरे बोलो ना मेरे साथ, एक्सपेंशन इन डिमांड, या हम लोग इसको हिंदी में बोल सकते हैं मांग में विस्तार। क्या बोलोगे, मांग में विस्तार। दोस्तों एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको यहां पे सार बता सकता हूं, ये जो एक्सटेंशन और कॉन्ट्रेक्शन होता है, ये जो एक्सटेंशन और कॉन्ट्रेक्शन होता है वो सिर्फ और सिर्फ एक एक के वजह से होता है, वो है एक और एक और एक, एक और एक क्या है मेरे दोस्तों, वो है प्राइस ऑफ द कमोडिटी, वस्तुओं की एक अपनी कीमत। बोलो कमेंट करके बताइए जल्दी से फास्ट, वस्तुओं की एक अपनी कीमत मतलब सिर्फ वस्तुओं की अपनी कीमत की वजह से ही, वस्तुओं की अपनी कीमत की वजह से ही मेरे प्यारे दोस्तों क्या होता है, प्राइस ऑफ द कमोडिटी एक अपने आप में एक ऐसा इंपॉर्टेंट कारण मैं एक बार हाईलाइट कर दे रहा हूं। Price price of the commodity एक अपने आप में एक इतना इंपॉर्टेंट कारण है कि इसी की वजह से ही क्या करता है बताओ, कहीं ना कहीं डिमांड क्या करेगी, डिमांड में या तो एक्सटेंशन होगा या तो कॉन्ट्रैक्शन होगा। सिर्फ अकेला कारण क्या है बताओ, प्राइस ऑफ द कमोडिटी. बाकी जितने भी अदर कारण हैं आप लोगों को बता दूं, जितने अदर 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 है ना, except price of the commodity, except except price of the commodity मतलब क्या हुआ कि हमारे पास वस्तुओं की जो अपनी कीमत है, वस्तुओं की अपनी कीमत को छोड़ के, है ना मेरे प्यारे दोस्तों, हिंदी में लिख लीजिए, वस्तुओं की जो अपनी कीमत है, अपनी कीमत को छोड़ के, अपनी कीमत को छोड़कर, तो जितने भी अदर कारण हैं, अन्य जितने भी कारण हैं, अन्य जितने भी कारण हैं दोस्तों, अन्य कारण जितने भी हैं, उन सब की वजह से क्या करेगी बताओ, ये हमारी जो डिमांड कर्व होगी दोस्तों, वो हमारी जो डिमांड कर्व होगा उसमें शिफ्ट होगा। क्या होगा, शिफ्ट मतलब क्या, डिमांड कर्व में कहीं ना कहीं हमारे पास बदलाव देखने को मिलेगा। क्या मिलेगा, डिमांड कर्व में हमें बदलाव देखने को मिलेगा। आइए देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट के जरिए। जैसे अगर मैं बात करूं हमारे पास उसके, उसको छोड़ के, है ना, प्राइस ऑफ द कमोडिटी के कमोडिटी को छोड़ के पहला हमारे पास आता है इनकम ऑफ द कंज्यूमर। अब बताओ इनकम ऑफ द कंज्यूमर मतलब क्या, उपभोक्ता की आय। उपभोक्ता की आय का मतलब क्या हुआ, अगर मान के चलो दोस्तों इनकम बढ़ेगी, अगर हमारे पास इनकम बढ़ेगी, आप बताओ इनकम के बढ़ने से डिमांड बढ़ेगी घटेगी, बोलो जल्दी से फास्ट। इनकम के बढ़ने से अगर मान के चलो पहले डिमांड कर्व थी ये, तो इनकम के बढ़ने से भाई अगर कहोगे इनकम बढ़ेगी तो डिमांड कर्व बढ़ेगी, और अगर इनकम घटेगी तो डिमांड कर्व क्या होगी दोस्तों, इनकम घटेगी तो डिमांड कर्व क्या होगी, घटेगी। तो मेरे प्यारे दोस्तों ये जो इन, ये देखो डिमांड कर्व बढ़ी है, ये ये डीडी था, ये हमारे पास नया डिमांड कर्व हो गया। क्यों? क्योंकि हमारे पास इंक्रीज इन इनकम, इनकम के बढ़ने से डिमांड कर्व बढ़ गई, पक्का ना। ये क्या हो गया, राइटवर्ड शिफ्ट हो गया दोस्तों, क्या हो गया, दाहिनी तरफ शिफ्ट हो गया। ये हमारे पास दाहिनी तरफ शिफ्ट हो गया, दाहिनी तरफ हमारे पास क्या हो गया बताओ, शिफ्ट हो गया, मतलब एक प्रकार से, है ना। तो इसी तरीके से अगर हमारे पास ये क्या हो गया, ये एक प्रकार से ये हमारे पास डिक्रीज इन इनकम, ये क्यों हुआ बताओ, डिक्रीज इन इनकम मतलब क्या, आय में कहीं ना कहीं हमारे पास कमी आई दोस्तों, बताओ जल्दी से फास्ट, जिससे क्या हुआ, डिक्रीज इन इनकम हुआ, समझ गए दोस्तों। अच्छा डिक्रीज इन इनकम हुआ मतलब हम लोग बोल सकते हैं क्या, ये एक प्रकार से बाई तरफ, बाई तरफ क्या हो गया बताओ, एक प्रकार से ये शिफ्ट हो गया डिमांड कर्व, नया डिमांड कर्व बन गया डी टू डी टू। तो ये शिफ्ट, और जितने भी price of the commodity, price of the commodity को छोड़ के जितने भी हमारे पास अन्य कारक बचे, वस्तुओं की अपनी की जो कीमत है, वस्तुओं की अगर अपनी कीमत को छोड़ दिया जाए, बाकी जितने भी अन्य कारक हैं उन सब अन्य कारकों को वजह से डिमांड कर्व या तो शिफ्ट करेगी, क्या करेगी बताइए, शिफ्ट करेगी, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करते हैं। अगला हमारे पास जो टॉपिक आता है इसी का बड़ा भाई, उसका नाम है इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। क्या आता है बताओ, उसका बड़ा भाई आता है इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। अब इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड क्या होता है, मांग की लोच। क्या बोलते हैं इसको हिंदी में, बोलो दोस्तों, हम लोग हिंदी में बोलते हैं मांग की लोच। क्या बोलेंगे, मांग की लोच। अब दोस्तों मांग की लोच की अगर मैं बात करूं तो मांग की लोच होता क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि मांग की लोच, अभी हम लोग बोल रहे हैं कीमत बढ़ेगी मांग घटेगी, कीमत घटेगी मांग बढ़ेगी, हम लोग यही बोल रहे हैं ना भाई, कीमत बढ़ेगी तो मांग घटेगी, ठीक है, कीमत बढ़ेगी तो मांग घटेगी, कीमत घटेगी तो मांग बढ़ेगी, समझ गए दोस्तों। बट अभी हमारे पास क्या है, अभी हमारे पास कितना मांग बढ़ा कितना मांग घटा ये हमें नहीं पता, हाउ मच, कितना मांग बढ़ रहा है कितना मांग घट रहा है ये हमें पता नहीं है। तो कहीं ना कहीं हमें क्या निकालना पड़ेगा, हमें इलास्टिसिटी निकालना पड़ेगा। इलास्टिसिटी मतलब क्या, उसकी लोच निकालनी पड़ेगी, कितना बढ़ रहा है कितना घट रहा है, तो वो हमें पर एक निकालना पड़ेगा, राइट। तो मेरे प्यारे दोस्तों हमारे पास मांग की लोच को ज्ञात करने के लिए हमारे पास तीन मेथड होते हैं। कितने मेथड होते हैं, तीन। तो दोस्तों तीन मेथड क्या है, देखो ध्यान से, तीन मेथड क्या है। सबसे पहला मेथड होता है उसको बोलते हैं ज्योमेट्रिक मेथड। क्या बोलते हैं, सबसे पहला मेथड होता है उसको बोलते हैं ज्यामिति विधि। क्या बोलते हैं, ज्यामिति विधि, ठीक है। तो दोस्तों पहला विधि होता है उसको ज्यामिति विधि बोलते हैं, इसको पॉइंट मेथड भी बोला करते हैं, है ना, बिंदु विधि, क्या बोलोगे, बिंदु विधि। और इसको हम लोग आर्क मेथड भी बोला करते हैं, ठीक है, A R C, arc method. तो पॉइंट मेथड हो गया, आर्क मेथड हो गया, है ना, या ज्योमेट्रिक मेथड हो गया, दोनों ये एक ही बात है। दूसरा हमारे पास आता है उसको बोलते हैं परसेंटेज मेथड। क्या आता है दोस्तों, परसेंटेज मेथड। और परसेंटेज मेथड को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रतिशत विधि। क्या बोलेंगे दोस्तों, प्रतिशत विधि।
ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास जो तीसरा जो मेथड आता है उसको हम लोग बोलते हैं क्या है, एक्सपेंडिचर मेथड। एक्सपेंडिचर मेथड, और एक्सपेंडिचर मेथड को हम सब लोग बोलते हैं क्या, टोटल आउटले मेथड। क्या बोलते हैं हम लोग, व्यय विधि बोला करते हैं। क्या बोलते हैं, व्यय विधि बोला करते हैं। अब देखो एक एक करके हम लोग सभी मेथड पे कुछ क्वेश्चंस करेंगे और आपको मैं कोशिश करूंगा कि सभी मेथड के कुछ क्वेश्चंस करा के सभी मेथड को, सभी मेथड की एक अच्छी ज्ञान दे सकूं। नेक्स्ट आइए देखते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं ज्योमेट्रिक मेथड की, तो ज्योमेट्रिक मेथड क्या हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है। ज्योमेट्रिक मेथड के अकॉर्डिंग अगर मैं इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड निकालूं, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कैपिटल ये, तो माइनस का डेल्टा का क्यू अपॉन में डेल्टा का पी और गुणा पी अपॉन में क्यू कर दूंगा तो हमारे पास ज्योमेट्रिक मेथड के जरिए हमारे पास फॉर्मूला निकल के आ सकता है। आइए हम लोग देखते हैं, निकालने की कोशिश करते हैं, एक, एक क्वेश्चन देखते हैं। मान के चलो किसी वस्तु की प्राइस थी दस, अचानक प्राइस बढ़ गई हमारे पास बारह। जब प्राइस थी दस तो हम लोग कितनी क्वांटिटी डिमांड करते, जब प्राइस थी दस तो हम लोग मान के चलिए सौ यूनिट की डिमांड करते थे। अचानक प्राइस बढ़ गई तो अचानक प्राइस बढ़ने की वजह से जैसे ही प्राइस बढ़ी तो हमारे पास एक नई क्वांटिटी डिमांड की, नई क्वांटिटी डिमांड की वो है हमारे पास कितना दोस्तों बोलो अस्सी यूनिट। कितना डिमांड किया होता है, अस्सी यूनिट, या इसको कर लो साठ यूनिट। नाम अचानक डिमांड बढ़ने से हमने साठ यूनिट की डिमांड कर दी। अब मुझे बताओ मांग की लोच बताइए, मांग की लोच कितनी होगी दोस्तों। अभी यहाँ पे हमें क्या चाहिए, ये डेल्टा क्यू चाहिए। ये जो डेल्टा क्यू है, डेल्टा क्यू का मतलब क्या होता है, चेंज इन क्वांटिटी। क्वांटिटी में कितना चेंज हुआ, तो कितना चेंज हुआ बताओ दोस्तों। इसका फॉर्मूला होता है क्यू वन माइनस का क्यू। तो क्यू वन माइनस का क्यू मतलब साठ में से सौ माइनस कर दो, तो क्यू वन कितना, साठ में से सौ माइनस कर दिया तो कितना गया, माइनस का चालीस। दोस्तों डेल्टा क्यू कितना है बताओ, डेल्टा क्यू है माइनस का चालीस, डेल्टा पी कितना आएगा दोस्तों, डेल्टा पी आएगा हमारे पास पी वन माइनस का पी। डेल्टा पी कितना आएगा बताओ, पी वन कितना है दोस्तों, पी वन हमारे पास कितना, बारह में से दस निकाल दो, तो बारह में से अगर दस निकाल देंगे तो डेल्टा पी कितना आ गया दोस्तों, दो आ गया। तो हमारे पास यहाँ पे दो आ जाएगा। पी कितना है बताओ, पी हमारे पास दस अपन में क्यू कितना है, बोलो जल्दी से फास्ट, क्यू कितना है, क्यू कितना है हंड्रेड। तो दोस्तों हमारे पास अगर ये हमारे पास ये हंड्रेड आ गया, ठीक है। अच्छा ये हमारे पास ये माइनस यहाँ पे ऑलरेडी फॉर्मूला में लगा हुआ, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, एक जीरो एक जीरो एक ये कैंसिल, टू टू जा फोर। हमारे पास कितना आंसर आया, आंसर कितना आया बताओ, टू से टू हमने कैंसिल कर दिया तो दैट इज आया आंसर वन। तो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड हमारे पास कितना आया, elasticity of demand, elasticity of demand अगर हम लोग बात करें, ये हमने सही किया क्या, थोड़ा सा हमने लगता है कि मिस्टेक कर दिया क्या, तो हमारे पास ये माइनस फोर्टी सी माइनस ये हमारे पास फोर्टी और डेल्टा पी कितना है भाई, जीरो टू इंटू पी कितना है, पी हमारे पास दस है, क्यू कितना है, क्यू हमारे पास हंड्रेड, ठीक है। तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया, ठीक है, और दो दूना चार, तो हमारे पास इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो आएगा हमारे पास पॉजिटिव का टू। तो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड हमारे पास निकल गया, हमारे पास पॉजिटिव का टू, ऐसे निकालेंगे। देखो बहुत सारे विद्यार्थी ये सोच रहे होंगे सर इतना फास्ट क्यों पढ़ा रहे हो, मुझे पता है बहुत सारे विद्यार्थी ये सोच रहे होंगे। मेरे दोस्तों हमें पूरा सिलेबस आज की क्लास में करना है, मतलब पूरा सिलेबस मतलब को सिलेबस का मैक्सिमम पार्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पार्ट है। पूरा सिलेबस तो एक क्लास में कैसे ही होगा, मगर हाँ ये है कि पूरा सिलेबस का मैक्सिमम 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 पार्ट जहां से सबसे अधिक क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो हमें आज की क्लास में करना है। तो थोड़ा सा एक क्विक रिविजन किया जा रहा है, क्विक रिविजन दिया जा रहा है। यही, यही मैंने, यही टॉपिक मैंने सब कुछ पढ़ा रखा है यूट्यूब पे, बहुत प्यार से, बहुत स्लो स्लो स्लो, बहुत आराम से, बहुत धीरे से। अगर आपको धीरे धीरे बहुत आसान से बिल्कुल धीरे धीरे पढ़ना है तो जाके यूट्यूब की प्लेलिस्ट देख सकते हैं। बट अगर आपको पूरा आपने पढ़ा हुआ है, एक बार अपने दिमाग को कुछ छोटे से वीडियो के जरिए आप पूरा क्विकली रिविजन देना चाहते हैं तो आपके लिए ये बेस्ट है, ठीक है। तो आइए बढ़ते हैं आगे। यहाँ तक हमारे पास समझ में आ गया सारी चीज़ें, यहाँ तक दोस्तों समझ में आ गया। अब आइए हम लोग बात करते हैं दूसरा मेथड जिसको बोलते हैं क्या, परसेंटेज मेथड। चलो एक हमारे पास दूसरा आता है प्रतिशत विधि। दोस्तों प्रतिशत विधि की भी बात यही है कि हमारे पास इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड की वैल्यू अगर मैं मैं बात करूँ तो percentage change in quantity demanded, percentage change in upon में percentage change in quantity demanded upon में परसेंटेज चेंज इन प्राइस क्या होता है बताओ, percentage change in quantity demanded upon में परसेंटेज चेंज इन प्राइस, ये बात नंबर पहली होगी। अब दोस्तों अगर मैं बात करूं, समझो ध्यान से, अगर हमारे पास पी दस है और क्यू हमारे पास कितना है, मान लो सौ यूनिट है, ठीक है, समझना ध्यान से, पी हमारे पास दस है, या इसको इस तरीके से समझो कि इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो है मान के चलो हमारे पास दिया zero point two, zero point two दिया हुआ है और percentage change in price, percentage change in price जो दिया हुआ है वो मान के चलो दिया हुआ दस परसेंट। अब आपसे कोई पूछे कि परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी निकालो, percentage change in quantity demanded निकालो, तो निकाल लोगे? तो चलो बताओ जल्दी से fast, percentage change in quantity demanded निकालो। देखो तो प्रतिशत जो मात्रा की मांग में बदलाव है, हिंदी वाले लिख लो भाई, वो प्रतिशत जो मात्रा की मांग में बदलाव अपॉन में प्रतिशत जो कीमत में बदलाव है, ठीक है। तो हमारे पास जो मांग की लोच कितना दिया हुआ है, मांग की लोच हमारे पास दिया हुआ जीरो पॉइंट टू, हमारे पास परसेंटेज चेंज क्वांटिटी डिमांडेड कितना दिया हुआ है हमें पता नहीं है, percentage change in quantity demanded हमें पता नहीं है, और परसेंटेज चेंज इन प्राइस कितना दिया हुआ दस परसेंट, तो हमारे पास एक आंसर कितना आ जाएगा बताओ, बीस परसेंट। कितना आ जाएगा भाई बताओ जल्दी से फास्ट, है ना, ट्वेंटी परसेंट हमारे पास आ जाएगा। कोई डाउट है क्या? चलो बहुत शानदार, अगला क्वेश्चन देखें। चलो अगला क्वेश्चन देखें मेरे भाई। तो हमारे पास अगला क्वेश्चन आता है टोटल एक्सपेंडिचर मेथड। अगला जो क्वेश्चन आता है total expenditure method. Total expenditure को हम लोग क्या बोलते हैं, एक प्रकार से कुल व्यय विधि, है ना, एक प्रकार से जो टोटल एक्सपेंडिचर है उसको बोलते हैं हम लोग क्या, कुल व्यय विधि। तो ये कुल व्यय विधि क्या है उसको समझते हैं। देखो हमारे पास मान लो कि एक टेबल दिया होगा, हमेशा ध्यान रखना इस क्वेश्चन में मैंने कल क्वेश्चन कराया था, टोटल एक्सपेंडिचर दिया होगा, इस तरीके से आपके पास प्राइस दिया होगा। देखो जब भी भी आपके साथ, जब भी भी आप ध्यान रखना, जब टोटल एक्सपेंडिचर के साथ प्राइस दिया हुआ है तो क्वांटिटी निकालना है, और अगर टोटल एक्सपेंडिचर के साथ अगर क्वांटिटी दे रखा है तो प्राइस निकालना है। समझ गए दोस्तों, ये ध्यान रखना। सपोज अगर हमने हज़ार किया तो हज़ार पे हमने बीस किया, है ना, हज़ार पे बीस किया और हमने जैसे हमने पंद्रह सौ किया तो पंद्रह सौ पे हमने क्या कर दिया बताओ, है ना, पंद्रह सौ पे हमने क्या कर दिया बताओ, दस कर दिया। तो अभी एक बात बताओ, सुनो ध्यान से, पहले तो हमारे पास पी गिवन क्या क्या है बताओ दोस्तों, गिवन क्या क्या है इस इंफॉर्मेशन में। गिवन हमारे पास पहले कितना था, पहले पी था हमारे पास, पी दिया और बीस, पी बीस दिया और पी वन कितना है दस, और जब पी, तो अगर हम लोग हम लोग क्या निकालेंगे, क्वांटिटी निकालेंगे, तो जब क्वांटिटी मतलब क्या, क्वांटिटी निकालेंगे तो क्वांटिटी कितना निकलेगा, total expenditure, total expenditure upon में क्या निकालेंगे दोस्तों, ये हमारे पास प्राइस हो जाएगा। तो टोटल एक्सपेंडिचर कितना है हज़ार, हज़ार अपॉन में प्राइस कितना है बोलो, हज़ार अपॉन में प्राइस कितना दो बीस, तो हमारे पास दो पचास है ना। तो हमारे पास जो क्यू की वैल्यू आएगी कितनी आएगी, देखो यहाँ पे हमने क्यू की वैल्यू क्या निकाल दी बताओ, फिफ्टी निकाल दी। अब अगर मैं बात करूँ फिफ है ना, क्यू की वैल्यू फिफ्टी आ गई, और क्यू वन की वैल्यू कैसे आएगी बताओ, वही टोटल एक्सपेंडिचर, सेम ऐसे टोटल एक्सपेंडिचर अपॉन में कितना बताओ दोस्तों, प्राइस, तो टोटल एक्सपेंडिचर कितना पंद्रह सौ अपॉन में प्राइस कितना बताओ दस, तो ये निकाल दिया तो वन फिफ्टी, तो क्यू वन कितना गया बताओ वन फिफ्टी। दोस्तों यहाँ पे क्यू वन कितना गया वन फिफ्टी। अब हमें इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड निकालना है, तो माइनस का डेल्टा का क्यू अपॉन में क्या कर दिया, डेल्टा का पी इंटू में क्या कर देंगे दोस्तों, पी अपॉन में क्यू। बात नंबर पहली, तो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड माइनस कर दिया कि डेल्टा क्यू कितना है भाई, हम्म डेल्टा क्यू कितना, क्यू वन माइनस का क्यू, तो हमारे पास 150 माइनस का 50 कर दें कितना कर दिया, वो हमारे पास आ गया 100। डेल्टा पी कितना आ जाएगा, तो पी वन माइनस का पी दैट इज दस माइनस का बीस हमारे पास माइनस का दस, दस माइनस का बीस हमारे पास माइनस का दस इंटू में पी कितना है बताओ, पी हमारे पास है बीस अपॉन में क्यू कितना है, क्यू हमारे पास है कितना बताओ दोस्तों पचास, तो ये हमारे पास कैंसिल हो जाएगा, जीरो से जीरो कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, और फाइव टू जा टेन, तो हमारे पास आंसर कितना आ जाएगा फोर। तो elasticity of demand is equal to कितना आ जाएगा तो फोर, पक्का ना। इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड यानी मांग की लोच बराबर कितना आ जाएगा बोलो फोर। अभी देखो हमने क्वांटिटी निकालने के लिए प्राइस से डिवाइड कर दिया, और अगर हमें प्राइस निकालना होता यहाँ पे, ठीक है, अगर हमें प्राइस निकालना होता तो क्वांटिटी से डिवाइड कर देते, अगर हमें प्राइस निकालना होता यहाँ पे तो क्वांटिटी से डिवाइड कर देते, बस एज सिंपल एज दैट। अभी यहाँ पे प्राइस दिया होता ना तो हमने प्राइस से डिवाइड कर दिया, ओ प्राइस से डिवाइड कर दिया, क्वांटिटी दिया, फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ पे क्वांटिटी दिया होता फॉर एग्जाम्पल, तो हम हमारा जो फॉर्मूला होता वो टोटल एक्सपेंडिचर अपन में क्वांटिटी कर देते और प्राइस निकल जाता। तो यहाँ पे क्यू क्यू वन दिया होता तो पी पी वन निकाल लेते, सिंपल, ठीक है। और फिर मांग की लोच वाले फॉर्मूले में डाल के हम लोग आसानी से मांग की लोच ज्ञात कर सकते हैं। तीनों मेथड क्लियर हो गया। तो हमने अभी दो चैप्टर कर लिए आधे घंटे में, दो चैप्टर, एक डिमांड पूरा समझ लिया, रिवीजन कर लिया, और इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड मतलब मांग एवं मांग की लोच, हमने दोनों चैप्टर को बहुत अच्छे तरीके से समझ लिया, सीख लिया। कोई डाउट है तभी आप हमसे पूछिए, ठीक है। आगे डिस्कस करें दोस्तों। अब आइए हम लोग बात करते हैं सप्लाई। अब हम लोग बात करते हैं क्या सप्लाई, जिसको बोलते हैं क्या पूर्ति। अच्छा एक बात बताओ, कोई भी एक व्यापारी जो होता है वो हमेशा क्या चाह, ये, ये चाहता है क्या कि एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे, एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे, देखो स्फूर्ति का मतलब क्या होता है, जैसे कोई company X limited, X limited ने कोई सामान बनाया, मतलब 2000 पेन बनाए, 2000 पेन बनाए और 2000 पेन में से वो चाहता है कि भैया मैं 1600 पेन बाजार में बेच दूं, 2000 पेन में से 1600 पेन बाजार में बेच दूं और 400 पेन का एज अ स्टॉक बना के रख लूं। तो जितना पार्ट वो बाजार में बेचना चाहता है, जैसे इतना पार्ट बाजार में बेचना चाहता है, तो जितना पार्ट वो बाजार में बेचना चाहता है उसको क्या बोलते हैं, सप्लाई बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सप्लाई। तो मेरे प्यारे दोस्तों सप्लाई के कुछ फैक्टर्स हैं, आइए देखते हैं। सबसे पहली बात विलिंगनेस टू सेल, है ना। सबसे पहले बताओ क्या, विलिंगनेस टू सेल दोस्तों, है ना, व्यापार, विलिंगनेस टू सेल मतलब क्या कि एक प्रकार से विक्रय करने की इच्छा। क्या बोलोगे, विक्रय करने की इच्छा, पक्का एक निश्चित टाइम पीरियड पे, पक्का निश्चित टाइम पीरियड पे। और इसके बाद देखो क्या बोल सकते हैं बताओ, एक पर्टिकुलर प्राइस पे, है ना, एक निश्चित कीमत पर, हिंदी में बोल रहा हूँ लिख लीजिए, एक निश्चित कीमत, एक निश्चित कीमत पर एक निश्चित समय अवधि पे कितनी क्वांटिटी, है ना, क्वांटिटी सप्लाई करता है। सप्लाई मतलब समझते हो क्या, कितनी मात्रा की पूर्ति करता है, कितनी मात्रा की पूर्ति करता है। ये कुछ ऐसे चार फैक्टर हैं जो सप्लाई की डेफिनेशन को पूरा करती हैं। तो मतलब क्या हुआ समझो, जैसे एक कोई कंपनी, एक व्यापारी एक्स लिमिटेड, मान लीजिए हमारे बीच में भी है रवि, कोई स्टूडेंट है रवि। अभी अगर मैं बोलूं कि रवि अगले एक महीने में, क्या बोला, अगले एक महीने में, ठीक है, 2000 पेन पचास रुपए के रेट पर वो बेचने की इच्छा करता है या बेचना चाहता है। रवि 2000 पेन पचास रुपए के रेट पर, रवि 2000 पेन पचास रुपए के रेट पर अगले महीने बेचेगा। तो जो 2000 पेन जो बेच रहा है, ये 2000 पेन ये सप्लाई कहलाएगी। ठीक है, समझ में आया कि नहीं है? ये क्या कहलाएगी बताओ? 2000 पेन सप्लाई कहलाएगी। अब वही कहानी आती है भाई कि ऐसे कौन, सप्लाई का मतलब क्या हुआ, हमारे पास कितने टाइप्स के सप्लाई होते हैं। टाइप्स की बात करें तो टाइप्स ऑफ सप्लाई बताओ जल्दी से फास्ट, बोलो जल्दी से फास्ट, टाइप्स ऑफ सप्लाई कितने हैं? पूर्ति के प्रकार है ना, पूर्ति के प्रकार। तो दोस्तों पूर्ति के प्रकार कितने हैं बताओ, बता दो जल्दी से फास्ट। तो हमारे पास दो प्रकार की पूर्ति होती है, क्या? एक होता है इंडिविजुअल सप्लाई, एक होगा इंडिविजुअल सप्लाई, दूसरा क्या होता है दोस्तों, एक दूसरा होता है हमारे पास मार्केट सप्लाई, दूसरा होता है मार्केट सप्लाई। अच्छा, इंडिविजुअल सप्लाई और मार्केट सप्लाई का मतलब क्या होता है? अब जैसे आप सभी को पता है हमारे पास बहुत सारी वस्तुएं हैं, बहुत सारी वस्तुएं, बहुत ध्यान से सुनना, बहुत सारी वस्तुएं। मान लेते हैं कि शर्ट एक वस्तु है, कोई एक शर्ट गुड्स है, उस शर्ट की, अब इस शर्ट के जो विक्रेता हैं, क्या एक विक्रेता है क्या? क्या शर्ट को बनाने वाले कोई एक विक्रेता है क्या? नहीं, शर्ट को बनाने वाले एक विक्रेता नहीं है। बट मान लेते हैं कि पूरे भारत देश में एक रवि नाम का जो रवि ही बस बेचता है, तो अभी पूरे भारत देश में रवि ने कितना उस शर्ट की सप्लाई की, मुझे एक हजार लोगों से मतलब नहीं है, उस पूरे भारत देश में रवि ने कितनी सप्लाई की, उसको क्या बोलेंगे? इंडिविजुअल सप्लाई। जब मैं एक फर्म के सप्लाई के बारे में अध्ययन करना चाहूं, एक व्यापार के द्वारा किया गया जो पूर्ति बाजार में है ना, जो एक व्यापार के द्वारा जो भी बाजार में जो पहुंचाई गई जो पूर्ति है, उसके बारे में अगर मैं अध्ययन करता हूं तो उसको क्या बोलूंगा? इंडिविजुअल सप्लाई बोलता हूं। क्या बोलता हूं? इंडिविजुअल सप्लाई। तो जैसे सपोज मान के चलो कि किसी व्यापार ए का पूर्ति, व्यापार बी का पूर्ति, व्यापार सी का पूर्ति, अलग अलग जो व्यापार की ए बी सी की पूर्ति होता है इंडिविजुअल सप्लाई। बट किसी एक वस्तु पर सभी व्यापार की जो पूर्ति होती है उन सब के द्वारा, उन सब के द्वारा जो भी हमारे पास बाजार में जो पूर्ति होती है उसको क्या बोलते हैं? मार्केट सप्लाई। मान के चलो शर्ट की बात करूं, अकेले एक शर्ट की बात करूं तो अभी हमारे पास ए ने जो है 200 यूनिट का ए 2000 यूनिट दिया, बी ने हमारे पास 3000 यूनिट दिया, सी ने हमारे पास 4000 यूनिट दिया। अकेले अकेले की तो बात करूं इंडिविजुअल हो गया, जैसे इन सबको जोड़ दिया तो हमारे पास टोटल बाजार में कितनी शर्ट आई, तीनों को जोड़ दिया तो तीन दो पाँच और चार नौ हज़ार, टोटल कितनी आएगी बताओ? नौ हज़ार। बट अगर मैं अकेले अकेले की बात करूँ तो वो इंडिविजुअल सप्लाई हो जाएगी। तो अभी हमने डिस्कस कर दिया कि व्यक्तिगत पूर्ति और हमारे पास बाजार रूपी पूर्ति, इसको क्या बोलते हैं? व्यक्तिगत पूर्ति। वो लिख लेना हिंदी में, व्यक्तिगत पूर्ति, और इसको क्या बोलेंगे? बाजार रूपी पूर्ति। समझ गए दोस्तों? कोई डाउट है आप लोग मुझे जरूर बताएं। उम्मीद करता हूं सभी को समझ में आ गया होगा, जरा सा भी कोई डाउट कोई परेशानी नहीं होगी। बढ़े आगे, चलो फास्ट बताओ।
चलो टाइप्स ऑफ सप्लाई हो गया। इस तरीके से हमारे पास देखो क्या factor affecting the supply. Next आता है कि फैक्टर अफेक्टिंग द सप्लाई। तो अभी ऐसे हमारे पास जो है ऐसे कौन-कौन से कारक हैं, ऐसे कौन-कौन से कारक हैं जो पूर्ति को अफेक्ट करते हैं, ऐसे कौन-कौन से कारक हैं जो पूर्ति को अफेक्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहला कारक है क्या बताओ, प्राइस ऑफ द कमोडिटी, वस्तुओं की अपनी कीमत। क्या लिखोगे हिंदी में? वस्तुओं की अपनी कीमत। वस्तुओं की अपनी कीमत कैसे, वस्तुओं की अपनी कीमत कैसे हमारे पास पूर्ति को अफेक्ट करती है, कैसे अफेक्ट करती है दोस्तों बताओ। तो अगर हमारे पास कीमत बढ़ेगी, सुना, कीमत बढ़ेगी तो पूर्ति भी बढ़ेगी, क्योंकि हर एक प्रोड्यूसर, हर एक उत्पादक, हर एक हमारे पास बोल सकते हैं क्या व्यापारी यही चाहता है अधिक से अधिक कीमतों पर अपने वस्तु की पूर्ति करे, अधिक से अधिक कीमत पर अपने बाजार में वस्तुओं की क्या करे, अधिक से अधिक वो माल बेचे। तो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों कि प्राइस अगर बढ़ेगा, अगर दोस्तों प्राइस बढ़ेगा तो हमारे पास सप्लाई भी क्या होगा बताओ दोस्तों, सप्लाई भी हमारे पास बढ़ेगी, प्राइस भी बढ़ेगा तो सप्लाई बढ़ेगी। अगर मान के चलो दोस्तों इसी तरीके से अगर प्राइस घटेगा तो प्राइस घटेगा तो दोस्तों सप्लाई भी क्या हो जा-, हो जाएगी बताओ जल्दी से फास्ट, सप्लाई भी घट जाएगी। तो प्राइस बढ़ेगा तो सप्लाई भी बढ़ेगी, प्राइस घटेगा तो सप्लाई भी घटेगी। तो ये प्राइस ऑफ द कमोडिटी का मेन कॉन्सेप्ट है। Price of the related goods की बात करें, price of the related goods, related goods का मतलब होता है संबंधित वस्तुओं की कीमत, संबंधित वस्तुओं की कीमत। हमारे पास दो वस्तु होते हैं, एक कौन कौन से दो वस्तु होते हैं, एक होता है हमारे पास सब्स्टिट्यूट गुड्स, एक होता है दोस्तों सब्स्टिट्यूट गुड्स हम जिसको बोलते हैं प्रतिस्थापन वस्तु, दूसरा होता है हमारे पास कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स जिसको पूरक वस्तु बोलते हैं, है ना। अब जैसे अगर मैं बात करूं इस केस में, इस केस में जैसे सपोज हमारे पास होगा tea and coffee, tea and coffee अचानक मान के चलिए कॉफी की प्राइस, इसकी भी कीमत थी दस, इसकी भी कीमत थी दस, अचानक इसकी प्राइस बढ़ जाती है, अचानक इसकी कीमत हो जाती है दस से बारह, तो आ-, इसकी सप्लाई क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, कॉफ़ी की प्राइस बढ़ेगी। अगर कॉफ़ी की प्राइस बढ़ेगी, अगर कॉफ़ी की प्राइस बढ़ी तो सप्लाई की किसकी बढ़ गई, कॉफ़ी की बढ़ गई। तो ये हमारे पास क्या हुआ, सब्स्टिट्यूट गुड्स, मतलब प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स की वजह से कैसे चेंजेस आए। तीसरा हमारे पास आता है क्या, cost of production. Cost of production का मतलब क्या होता है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का मतलब होता है उत्पादन की लागत। आइए देखते हैं उत्पादन की लागत कैसे हमारे पास जरूरी है, ठीक है। उत्पादन की लागत पे हम लोग चर्चा करते हैं। उत्पादन की लागत क्या होता है समझो, कोई कंपनी एक्स लिमिटेड नाम की है ना, कोई कंपनी एक्स लिमिटेड नाम की, अगर मान के चलो कि एक प्रोडक्ट जो बनाती है, अगर एक प्रोडक्ट जिसको जो बनाने में लगता था मान लो अठारह रुपए लगता था, तो वो क्या करती थी बताओ, वो बीस रुपए में, अ, अठारह रुपए लगता था, वो पच्चीस रुपए में बेचती थी। तो अचानक क्या हुआ कि उत्पादन की लागत, उत्पादन की लागत अचानक बढ़ गई। तो उत्पादन की लागत बढ़ने से उसको हो गई कि उत्पादन की लागत अब कितनी हो गई बताओ, तेईस रुपये हो गई। तो अभी यहाँ पे उसको सात रुपए का प्रॉफिट होता था, अभी उसको यहाँ पे सात रुपए का प्रॉफिट होता था। अचानक उत्पादन की लागत बढ़ने से अब उसकी जो लागत लग रही है तेईस रुपए, इसका मतलब क्या, अभी उसकी जो प्रॉफिट हो गई, प्रॉफिट कितना हो, दो रुपए। तो जैसे ही उत्पादक को, भाई चाहे आप हो चाहे कोई भी व्यापारी हो, अगर उस व्यापारी को कम से कम प्रॉफिट होगा, चाहे मैं हूं चाहे आप हो चाहे कोई भी व्यापारी हो दोस्तों, अगर उस व्यापारी को कम से कम प्रॉफिट होगा तो क्या वो माल बेचेगा क्या? The answer is no.
तो इस केस में जब हमारे पास अगर कॉस्ट ज़्यादा लगेगा, मतलब क्या लागत अधिक लगेगी, तो लागत अधिक लगने से दोस्तों क्या होगा, प्रॉफिट मार्जिन, प्रॉफिट मार्जिन समझते हो क्या, लाभ, लाभ दोस्तों क्या होगा, कम होगा, लाभ कम होगा और लाभ कम होने से क्या होगा दोस्तों, हमारे पास जो पूर्ति होगी, पूर्ति क्या होगा बताओ हमारे पास, वो भी कम करेगा, पूर्ति कम होगा या पूर्ति कम करेगा। और इसी तरीके से हमारे पास as vice versa, vice versa का मतलब हो गया कि अगर हमारे पास लागत कम लगेगी तो लागत कम लगेगी, जैसे 18 से 10 हो गया तो हमारे पास कहीं ना कहीं पहले 7 रुपये मिलता था तो हमारे पास अब 15 रुपये मिलेगा। तो लागत कम होने से प्रॉफिट मार्जिन, लाभ का एक प्रकार से लाभ बढ़ेगा और लाभ बढ़ने से हम लोग को कहीं ना कहीं अधिक से अधिक बाजार में सप्लाई भी करेंगे। तो ये क्या हुआ दोस्तों, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हो गया। नेक्स्ट हमारे पास जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के बाद state of technology, state of क्या हो गया, टेक्नोलॉजी हो गई। तो हमारे पास तकनीकी, तकनीकी की बात करें, अच्छी तकनीकी लगाएंगे, है ना, एडवांस, बहुत ही अच्छी तकनीकी लगाएंगे। अगर एडवांस टेक्नोलॉजी लगाते हैं तो एडवांस टेक्नोलॉजी से क्या होता है बताओ, हम लोग बहुत सारा आउटपुट बनाएंगे। अगर एडवांस टेक्नोलॉजी लगाएंगे तो भाई उससे लागत कम आती है, आप सभी को पता है ना, लागत कम आएगी। लागत कम आने से भाई प्रॉफिट मार्जिन क्या होगा, प्रॉफिट मार्जिन क्या होगा, अधिक होगा, होगा कि नहीं होगा प्रॉफिट मार्जिन अधिक? अच्छा बहुत बढ़िया। और कहीं ना कहीं क्या हो, हो पाएगा बताओ, अधिक उत्पादन कर पाएंगे, अधिक उत्पादन कर, अधिक उत्पादन कर हम लोग क्या कर सकते हैं बताओ, पूर्ति में वृद्धि कर सकते हैं, कर सकते हैं ही नहीं कर सकते दोस्तों, बिल्कुल। और अगर मान के चलो भाई बहुत ज़्यादा आउटडेटेड लगा दी, आउटडेटेड मतलब क्या, पुरानी, अगर हमने कोई पुरानी टेक्नोलॉजी लगा दी तो पुरानी टेक्नोलॉजी लगाने से भाई आप सभी को पता है लागत ज़्यादा आएगी। लागत क्या आएगी बताओ, लागत ज़्यादा आएगी और लागत ज़्यादा आने से भाई हमारे पास जो लाभ का मार्जिन है, लाभ का मार्जिन क्या हो जाएगा, लाभ कम हो जाएगा। और लाभ कम होने से जो पूर्ति हो जाएगी क्या हो जाएगी, कहीं ना कहीं कोई भी व्यापारी पूर्ति क्या करेगा, वो कम करेगा। तो ये हमारे पास ये ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं कि अगर टेक्नोलॉजी अगर हमने इंप्रूव किया तो क्या होगा, टेक्नोलॉजी अगर हमने आउटडेटेड लगाई है तो क्या होगा। ये बेसिक सा जो फंडा है वो आपको बहुत अच्छे तरीके से पता होना चाहिए, ठीक है। स्टेट ऑफ टेक्नोलॉजी हो गया। अब इसके बाद करते हैं क्या, गवर्नमेंट पॉलिसी। गवर्नमेंट पॉलिसी, अब गवर्नमेंट पॉलिसी की बात करते हैं। गवर्नमेंट पॉलिसी सही बात होता है क्या, गवर्नमेंट कई तमाम प्रकार के क्या करती है, टैक्स और सब्सिडी देती है। अगर गवर्नमेंट ने बहुत सारा टैक्स लगा दिया तो टैक्स लगाने से उत्पादन का स्तर बढ़ जाएगा। सॉरी, अगर गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, बहुत सारा टैक्स लगा दिया तो टैक्स लगाने से उत्पादन की लागत बढ़ जाएगी। उत्पादन की लागत बढ़ने से प्रॉफिट मार्जिन कम हो जाएगा। प्रॉफिट मार्जिन कम होने से पूर्ति में भी कमी आएगी। अब गवर्नमेंट ने सब्सिडी दे दी, छूट दे दी है, जैसे अभी भाई चुनाव आ रहा है, गवर्नमेंट तमाम प्रकार के छूट देना स्टार्ट कर रही है, है कि नहीं है, ये फ्री वो फ्री है ना, टैक्स में इतने प्रकार का कंसेशन। और गवर्नमेंट अगर मान लीजिए टैक्स में कंसेशन कर रही है, तो तमाम प्रकार के छूट दे रही है, तो उससे क्या होगा, उत्पादन की लागत कम होगी। और अगर उत्पादन की लागत कम होगी दोस्तों तो उससे क्या होगा बोलो, हमारे पास कहीं ना कहीं उत्पादन की लागत कम होने से प्रॉफिट मार्जिन, जो लाभ का मार्जिन है वो कहीं ना कहीं बहुत अधिक होगा। लाभ का मार्जिन अधिक होने से कहीं ना कहीं सप्लाई भी बहुत सारा हम लोग अधिक कर पाएंगे, पक्का। तो हमारे पास एक गवर्नमेंट पॉलिसी समझ में आ गया। नेक्स्ट हमारे पास क्या होता है कि हमारे पास objective of the firm, Objective of the firm. देखिए अगर फर्म का उद्देश्य दोस्तों, अगर फर्म का उद्देश्य, अगर समझना, अगर सिर्फ प्रॉफिट उद्देश्य, लाभ कमाने का उद्देश्य है, तो कहीं ना कहीं जो है जब तक उसको लाभ नहीं होगा तब तक वो मार्केट में, बाजार में बेचेगा नहीं। एक, एक व्यापारी, जैसे मान लीजिए आप एक व्यापारी, जैसे हमारे बीच में बहुत सारे जैसे विद्यार्थी हैं, मान लीजिए हम लोग रवि की बात करते हैं, मान लीजिए एक रवि नाम का कोई व्यापारी है, रवि जी क्या, क्या चाहते हैं, जब तक उसको एक प्रोडक्ट पे पचास रुपए नहीं मिलेगा, जब तक एक प्रोडक्ट पे उसको पचास रुपए का लाभ नहीं मिलेगा तब तक उसको वो नहीं बेचेगा। तो रवि जब तक नहीं मिलेगा तब तक वो उसको बेचेगा नहीं। तो जिसका उद्देश्य उसे प्रॉफिट कमाना है, एक सर्टेन अमाउंट, एक फिक्स अमाउंट, एक, एक बोलते हैं ना, एक स्थिर लाभ कमाना है, तो उसकी एक प्रकार से जो पूर्ति होगी कहीं ना कहीं कम होगी। बट जिसका उद्देश्य क्या है कि भैया सेल्स करना है, मतलब किसी प्रोडक्ट्स का पांच रुपए मिल जाए ना, पांच का छोड़ दो, दो भी मिल जाए, एक भी मिल जाए ना, पचास पैसे मिल जाए ना, तो वो सेल कर देगा। जिसका उद्देश्य सेल करना है, अधिक से अधिक सेल करना है, तो वो क्या कर देगा बताओ, अधिक से अधिक वो क्या कर देगा, वो सेल कर देगा। समझ में आया कि नहीं है? और अगर जिसका उद्देश्य मेरे प्यारे दोस्तों वेलफेयर करना है, वेलफेयर मतलब समझते क्या, तो जिसका उद्देश्य क्या है, समाज कल्याण करना है, तो वो तो अलग ही बात हो गई। तो इसमें देखिए अगर जिसका उद्देश्य सेल करना है तो सेल कर, सेल का उद्देश्य वाला प्रॉफिट, सेल का उद्देश्य वाला जो पूर्ति है वो अधिक करेगा व्यापारी, और प्रॉफिट का उद्देश्य वाला जो पूर्ति, व्यापारी है वो कम से कम पूर्ति करेगा। समझ में आया कि नहीं है? अब इस तरीके से हमारे पास नेक्स्ट आता है number of the firms. Number of the firms मतलब क्या, व्यापारों की संख्या। जितनी अधिक, जितने अधिक व्यापारों की संख्या होगी उतनी अधिक पूर्ति भी करेंगे। जितनी कम से कम व्यापारों की संख्या होंगी, जितनी कम से कम हमारे पास व्यापारों की संख्या होगी, पूर्ति उतनी ही कम से कम होगी। तो नंबर ऑफ द फर्म्स भी एक अपने आप में एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, जो बेसिकली क्या करता है, नंबर ऑफ द फर्म्स भी एक अपने आप में इंपॉर्टेंट फैक्टर है, जो मेरे प्यारे दोस्तों कहीं ना कहीं सप्लाई कभी बढ़ाता है कभी घटाता है। नंबर ऑफ फर्म्स, व्यापारों की संख्या बढ़ेगी, व्यापारों की संख्या बढ़ने से पूर्ति बढ़ेगी, व्यापारों की संख्या कम हो गई तो कहीं ना कहीं क्या हो जाएगी बताइए, बताइए दोस्तों, हमारे पास पूर्ति में भी कमी आ जाएगी, शॉर्टेज आ जाएगी। तो हमारे पास कुछ फैक्टर थे जो कहीं ना कहीं सप्लाई को अफेक्ट करते थे, ये अभी हमने फैक्टर डिस्कस कर लिए। अगला डिस्कस करिए supply, law of supply. Law of supply मतलब क्या हुआ समझ रहे हो? लॉ ऑफ सप्लाई मतलब क्या, पूर्ति का नियम। दोस्तों बताओ पूर्ति का नियम क्या क्या है, चलो बताओ, चलो देखते हैं भाई जल्दी से फास्ट। पूर्ति का नियम, अभी पूर्ति का नियम में एक सबसे इंपॉर्टेंट बात ये आती है कि सर कीमत बढ़ रही है, सुनो कीमत बढ़ रही है पूर्ति बढ़ेगी, कीमत कम होगी तो पूर्ति कम होगी। कोई भी एक व्यापारी की अगर मैं बात करता हूँ कि उस वस्तु, उस वस्तु की अगर मैं कीमत बढ़ाऊंगा तो उस वस्तु की कीमत के, कीमत को, की, उस वस्तु की कीमत बढ़ने से उस वस्तु की पूर्ति अधिक से अधिक करेगा वो व्यापारी। क्यों करेगा? क्योंकि अधिक कीमत पर अगर आप माल बेचते हो तो उस व्यापारी के उद्देश्य से सोचो, उपभोक्ता के नहीं, व्यापारी के उद्देश्य से सोचो, आपको अधिक से अधिक लाभ होगा। बट अगर कम से कम कीमत पे बेचो, कम से कम कीमत पे कोई भी व्यापारी अपना वस्तु नहीं बेचना चाहता। तो एक धनात्मक संबंध देखा गया, एक पॉजिटिव रिलेशनशिप देखी गई है प्राइस और क्वांटिटी सप्लाइड के बीच में। So there is a positive relationship between price and quantity supplied of a commodity. क्या बोला मैंने? एक धनात्मक संबंध होता है वस्तुओं की कीमत एवं वस्तुओं की पूर्ति में। क्या बोला? वस्तुओं की कीमत और वस्तुओं की पूर्ति में एक धनात्मक संबंध होता है, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? लॉ ऑफ सप्लाई बोलते हैं। नहीं दोस्तों, इसमें लगाना है हमें ceteris paribus, keeping other factor remaining constant, अन्य कारक स्थिर होंगे। अब अन्य कारक स्थिर होंगे मतलब क्या, हमने आपको बहुत सारे कारक बताए, price of the commodity, price price of the related goods बताया, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बताया, गवर्नमेंट पॉलिसी बताई, नंबर ऑफ द फर्म बताया, ऑब्जेक्टिव ऑफ द फर्म बताया, बहुत सारे कारक बताए, है ना। इसमें प्राइस ऑफ द कमोडिटी की वजह से ही, मतलब लॉ ऑफ सप्लाई कहाँ काम करेगा, वस्तुओं की कीमत के बदलाव में, वो कीमत बढ़ने व घटने पर ही लॉ ऑफ सप्लाई काम करेगा। बाकी जितने कीमत कीमत के अलावा जितने जो फैक्टर बताए हैं इन सभी में कोई बदलाव नहीं आना चाहिए, ना कॉस्टिंग में बदलाव आना चाहिए, ना तकनीकी में बदलाव आना चाहिए, ना संबंधित वस्तुओं की कीमत में बदलाव आना चाहिए, ना हमारे पास कहीं ना कहीं सरकार की नीतियों में बदलाव आना चाहिए, जब व्यापार के उद्देश्यों में कोई बदलाव आने, आने चाहिए, किसी प्रकार का कोई बदलाव इन सभी में नहीं आना चाहिए। ये सब के सब स्थिर होंगे, सिर्फ और सिर्फ कीमत। देख रहे हो ये पहला वाला पॉइंट, सिर्फ और सिर्फ जो है ये जो कीमत, ये वाली लाइन जो मेरी ये उंगली है ना, वो कीमत वाली लाइन है, तो सिर्फ और सिर्फ कीमत में बदलाव देखना देखने को मिलना चाहिए, वस्तु की कीमत में बदलाव को ही हम लोग यहाँ पे असर्टेन कर पाएंगे। समझ गए दोस्तों? तो ये हमारे पास लॉ ऑफ सप्लाई है। तो लॉ ऑफ सप्लाई हमने देख लिया, हमने क्या बोला बताओ कि पॉजिटिव रिलेशन होता है, पॉजिटिव रिलेशन होता है किसके बीच में, लॉ ऑफ सप्लाई दोस्तों पॉजिटिव रिलेशन होता है किसके बीच में, बोलो। तो आपने कहा sir price and quantity supplied के बीच में, बोलो ना यार, प्राइस और क्वांटिटी सप्लाइड के बीच में धनात्मक संबंध होता है। अच्छा यहाँ पे क्या लिखोगे, keeping other factor remaining constant, keeping other factor remaining constant, कि जो अन्य कारक होंगे वो क्या होंगे दोस्तों, वो स्थिर होंगे। ठीक है, तो धनात्मक संबंध होता है कीमत व वस्तुओं की मात्रा में की पूर्ति में, और अन्य कारक क्या होंगे बताओ, स्थिर होंगे। देखिए एक बात और समझो, जो स्टूडेंट हिंदी वाले हैं उनको मैं हिंदी में भी बोल दे रहा हूं, मैं हिंदी में यहाँ भले नहीं लिख रहा हूँ कुछ कुछ सब, हालांकि कुछ लिख भी देता हूँ, बट ऐसा समझिए अगर हम लोग हिंदी और इंग्लिश दोनों अगर एक साथ लिखेंगे तो बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा, और हमें आपको पूरा क्विक रिवीजन कराना है, तो थोड़ी सी मेरी भी मजबूरी दोस्तों समझना मेरे, है ना, आप सब लोग एक मैच्योर हो, तो मैं हिंदी में बोल दे रहा हूँ, इंग्लिश में लिख दे रहा हूँ, या कई चीज़ अगर मैं हिंदी में बोल दूँ तो उसको हिंदी में अगर मैं लिख दूँ तो कई बार मैं इंग्लिश में उसको बोल दूंगा, तो थोड़ा सा इसको थोड़ा सा मैनेज करना, ठीक है। बढ़े आगे, अगला लॉ ऑफ सप्लाई के बाद हमारे पास एक अगला जो टर्म आता है उसको बोलता है चेंज इन चेंज। एक हमारे पास अगला जो टॉपिक आता है वो आता है चेंज और मूवमेंट इन सप्लाई। क्या आता है बताओ, चेंज और मूवमेंट इन सप्लाई, कि हमारे पास चेंज और मूवमेंट इन सप्लाई का मतलब क्या होता है, आइए समझते हैं। चेंज और मूवमेंट इन सप्लाई का मतलब क्या होता है, सब वही वाली बात। मूवमेंट का मतलब क्या होता है, जब एक ही लाइन पे, यहाँ पे मूवमेंट का मतलब क्या होता है भाई, यहाँ पे आया क्या कि गति व बदलाव, है ना, गति व बदलाव, ठीक है, बदलाव किसमें बताओ, पूर्ति वक्र में। तो पूर्ति वक्र में हम लोग देखेंगे क्या, पूर्ति वक्र में दोस्तों, पूर्ति वक्र में गति एवं बदलाव को देखने की कोशिश करेंगे। गति का मतलब क्या होता है, जैसे सपोज कोई ये ए है तो ये आ यहाँ गया फिर पीछे आया, यहाँ गया और पीछे आया, सेम लाइन पे अगर मूव कर रहा है, है ना, तो ये गति कहलाएगी। तो दोस्तों बदलाव का मतलब क्या है, जब वो शिफ्ट कर जाए। चलो आगे डिस्कस करते हैं। जैसे सपोज अगर मैं बात करूं दोस्तों, यहाँ पे मैं एक लाइन बना रहा हूँ एक्स ओ वाई, समझो ये एक्स ओ वाई, ये हमारे पास एक सप्लाई कर्व है, ये बेहतरीन से सप्लाई कर्व है। सप्लाई कर्व का जो शेप होता है बिल्कुल पॉजिटिव अपवर्ड इन डायरेक्शन होता है, ध्यान रखना। अब यहाँ पे अगर मैं पॉजिटिव अपवर्ड अपवर्ड इन डायरेक्शन होता है, ये हमने क्या कर दिया, क्यों कर दिया, ये क्वांटिटी सप्लाइड कर, सॉरी क्वांटिटी सप्लाइड कर दी इन यूनिट्स, ये हमारे पास प्राइस हो गया, ये ओपी हो गया ना, और ये हमारे पास क्या हो गया बताओ, ओ ई हो गया, ठीक है। अभी अचानक मेरे दोस्तों प्राइस बढ़ गई, अचानक प्राइस बढ़ गई, अचानक प्राइस बढ़ने से हमारे पास आप देखो, अचानक प्राइस बढ़ने से आपको पता है कि हमने क्वांटिटी सप्लाई, भाई प्राइस बढ़ेगी, अभी हमने यही तो पढ़ा, प्राइस बढ़ने से सप्लाई बढ़ गई, तो प्राइस के बढ़ने से जो सप्लाई बढ़ी है, ये जो पॉइंट आया है इसको हम एक नाम देते हैं, चलो नामकरण कर देते हैं, नाम होगा हमारे पास एक्सपेंशन इन सप्लाई। क्या बोलोगे? एक्सपेंशन इन सप्लाई। तो कीमत के बढ़ने से जो सप्लाई में वृद्धि देखी गई है उसको क्या बोलेंगे? एक्सपेंशन इन सप्लाई। इसको बोलते हैं पूर्ति में विस्तार। क्या बोलोगे दोस्तों? पूर्ति में विस्तार, ध्यान रखना, पूर्ति में विस्तार। इस तरीके से अगर मैं बात करूं यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में, अगर देखो ध्यान से, अगर मैं पॉइंट ई से अचानक मान लो प्राइस घट गई, प्राइस घट गई, पी वन हो गई, और प्राइस के घटने से हमारे पास सप्लाई में देखो कमी आई, प्राइस के घटने से सप्लाई में कमी आई, मान के चलो ओ क्यू टू हो गया, तो प्राइस के घटने से सप्लाई में कमी आई, और प्राइस देखो यहाँ पे घटा, तो प्राइस के घटने से जो सप्लाई में कमी आई, मान लो इसको नाम दे दिया हमने क्यू, क्यू तो चलो छोड़ो हमने जेड नाम दे दिया, तो ये जो ई से जेड की तरफ आया हमारे पास, इसको क्या बोलेंगे बताओ? हमारे पास चूंकि प्राइस के घटने से सप्लाई में कमी आई है तो उसको बोलेंगे कॉन्ट्रैक्शन इन सप्लाई। क्या बोलेंगे दोस्तों? कॉन्ट्रैक्शन इन सप्लाई। और कॉन्ट्रैक्शन इन सप्लाई को हम सब लोग बोलेंगे क्या? पूर्ति में संकुचन। क्या बोलेंगे? पूर्ति में संकुचन, ठीक है, ध्यान रखना, ये हमारे पास कुछ चीजें हैं जो कि आपको समझना है। अच्छा, एक सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये जो पूर्ति में चाहे विस्तार हो, पूर्ति में चाहे विस्तार, चाहे पूर्ति में जो संकुचन, मतलब विस्तार एवं संकुचन, एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन इन सप्लाई कर्व हमेशा एक ही कारक के वजह से होगा, एक ही फैक्टर की वजह से होगा, वह है प्राइस ऑफ द कमोडिटी, वस्तुओं की अपनी कीमत। ओनली एंड ओनली मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ क्या, वस्तुओं की अपनी कीमत, यानी प्राइस ऑफ द कमोडिटी ही एक अपने आप में एक ऐसा फैक्टर है। प्राइस ऑफ द कमोडिटी यानी कि मेरे दोस्तों वस्तुओं की जो अपनी कीमत है, ठीक है, वस्तुओं की जो अपनी कीमत है मात्र इसी के वजह से ही दोस्तों, वस्तुओं की जो अपनी कीमत है मात्र इसी की वजह से ही क्या होगा, पूर्ति में हमारे पास कहीं ना कहीं संकुचन या पूर्ति में विस्तार आएगा, मात्र इसी की वजह से। और जितने भी जो फैक्टर मैंने आपको बताए हैं, रिलेटेड गुड्स है ना, government policy, cost of the production, technology, objective, सभी ये जितने भी जो फैक्टर हैं इन सब की वजह से कहीं ना कहीं वो जो पूर्ति वक्र है वो शिफ्ट करेगी, या तो आगे की तरफ या तो पीछे की तरफ। अब आइए हम लोग देख लेते हैं शिफ्ट कैसे करती है। समझिए, अगर मैं शिफ्ट की बात करूं, shift in supply curve, shift in supply curve, तो सप्लाई कर्व कैसे शिफ्ट करती है, आइए देखते हैं। शिफ्ट इन सप्लाई कर्व दोस्तों, शिफ्ट इन सप्लाई कर्व का मतलब क्या हुआ, देखो ये है, ये एक्स ओ वाई हो गया दोस्तों, ये एक्स ओ वाई, और ये हमने लिख दिया क्या, क्वांटिटी सप्लाइड। क्या लिख दिया, क्वांटिटी सप्लाइड। दोस्तों यहाँ पे हमने लिख दिया क्या बताओ, प्राइस। तो इस तरीके से हमारे पास ये आ गया सप्लाई कर्व, सप्लाई कर्व को एस एस बोलते हैं। अच्छा बताओ, अगर मान के चलो हमारे पास, समझो अगर हमारे पास सरकार का जो टैक्स है वो बढ़ा देता है, मैं आपसे कोई आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, सभी लोग कमेंट बताना, सभी का मैं कमेंट में वेट कर रहा हूं, जल्दी बताओ, कम ऑन जल्दी से। अगर सरकार टैक्स बढ़ा देती है तो टैक्स के बढ़ाने से क्या होगा, प्रॉफिट मार्जिन कम होगा, उत्पादन की लागत बढ़ेगी, उत्पादन की लागत बढ़ने से जो लाभ अगर देखा जाए प्रॉफिट मार्जिन कम होगा, और प्रॉफिट मार्जिन कम होने से जो पूर्ति है वो कहीं ना कहीं सरकार, और पूर्ति जो है वो कहीं ना कहीं व्यापारी कम से कम करेगा। तो पूर्ति में क्या होगा, कहीं ना कहीं क्या होगा, पूर्ति में कहीं ना कहीं हमारे पास डिक्रीज देखने को मिलेगा। तो हमारे पास सप्लाई कर्व क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। तो जो सप्लाई कर्व अगर डिक्रीज होगा तो यहाँ पे लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो गया। क्या हो गया, लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो गया भाई, लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो गया क्या, सप्लाई। तो जो पूर्ति वर्क हो गया वो लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो गया। अगर सरकार ने सब्सिडी दे दी, टैक्स में छूट दे दिया, है ना, तो तमाम प्रकार के सरकार ने टैक्स में छूट मतलब टैक्स में कमी कर दी, बहुत प्रकार के कंसेशन दे दिया, उत्पादन की लागत बहुत कम हो जाएगी और बहुत कम होने से प्रॉफिट मार्जिन बहुत ज़्यादा हो जाएगा। व्यापारी खूब सारा क्या करेगा, लाभ कमाने के उद्देश्य से क्या करेगा, खूब सारा बाजार में कहीं ना कहीं पूर्ति करेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, खूब सारा बाजार में पूर्ति करेगा मतलब क्या हुआ, ये एस टू और ये एस टू हो जाएगा। तो ये कहीं ना कहीं दोस्तों क्या हो जाएगा बताओ, सप्लाई कर्व बढ़ गया। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं बताओ, इसको बोलते हैं दोस्तों rightward shift in supply curve. क्या बोलेंगे, rightward shift in supply curve. कोई डाउट है एक बार जल्दी से मुझे साफ बताओ, rightward shift in supply curve. ये हमारे पास कई सप्लाई कर्व कैसे बढ़ रहा है, सप्लाई कर्व कैसे शिफ्ट हो रहा है। तो जितने भी अन्य कारक हैं, मैंने आप सबको अन्य सभी कारकों की वजह से कब सप्लाई बढ़ेगी कब सप्लाई घटेगी आपको मैंने ऑलरेडी समझा रखा है। तो दोस्तों ये हमारे पास सप्लाई कर्व जो था, जो चैप्टर जो सप्लाई था वो भी हमारा यहाँ पे खत्म हो जाता है। अच्छा, जितने भी हमारे पास जितने भी जो विद्यार्थी हैं, अभी हमने मैं आपको बता दूं तीन चैप्टर कर लिए, डिमांड कर लिया, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कर दिया, अब सप्लाई का भी कर लिया, हमने ये तीन चैप्टर कर लिए। अगला जो चैप्टर आता है इसी का बड़ा भाई वो है इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई। आइए इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई भी जल्दी से क्विकली रिवाइज कर लेते हैं, चलो फास्ट। अच्छा एक सेकंड, हमने ना इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में हमने डायग्राम नहीं पढ़ा है तो उसको भी पढ़ लेंगे। वो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड और इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई जो है ना, दोनों का डायग्राम एक साथ पढ़ेंगे तो कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है, ठीक है। तो कंबाइन करके डायग्राम पढ़ लेंगे आप, बिल्कुल आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसलिए मैंने वहां पे इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में मैंने वो जो डिग्रीज है ना, सभी डिग्री ऑफ इलास्टिसिटी, वो हमने वहां पे नहीं पढ़ाया था, अभी यहाँ पे कंबाइन करके पढ़ा देंगे, हो जाएगा, ठीक है, घबराना नहीं। अब हमारे पास आता है क्या, इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई, अगला टॉपिक, चौथा चैप्टर। चलो भाई चौथे चैप्टर की शुरुआत करते हैं, इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई। चलो भाई दोस्तों आ जाओ। हाँ, इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई, अभी हम लोग बोल रहे हैं सर कीमत बढ़ेगी सप्लाई बढ़ेगी, सर कीमत घटेगी सप्लाई घटेगी, सर कीमत बढ़ेगी सप्लाई बढ़ेगी, कीमत घटेगी सर सप्लाई घटेगी। मगर मेरे भाई कितना बढ़ेगी कितना घटेगी ये तो हमें पता ही नहीं है। तो कहीं ना कहीं हमें क्या करना पड़ेगा, हमें कहीं ना कहीं से निकालना पड़ेगा कि भैया कीमत की, भाई इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई का मतलब ही होता है कि कीमत में बदलाव होने से, कीमत में बदलाव होने से पूर्ति ने कितना रेस्पॉन्ड किया। भाई कीमत में अगर बदलाव हुआ तो पूर्ति में कितना बदलाव हुआ, उस क्वांटिटी को निकालिए भाई, उसका मापन करिए, उसका मेजरमेंट करिए, इसी को इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई बोलते हैं। दो मेथड, दो मेथड से हम लोग निकालते हैं, आइए समझते हैं। सबसे पहला हमारे पास जो मेथड होता है उसको बोलते हैं क्या, ज्योमेट्रिक मेथड। दोस्तों ज्योमेट्रिक मेथड क्या होता है समझो, ज्योमेट्रिक मेथड पहला हो गया, दूसरा हमारे पास हो गया कौन सा बताइए, परसेंटेज मेथड। एक हो गया हमारे पास ज्योमेट्रिक मेथड, दूसरा हो गया हमारे पास परसेंटेज मेथड। अब परसेंटेज मेथड को हम लोग क्या, देखो ज्योमेट्रिक मेथड वही वाली वही वाली बात ज्यामिति विधि बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ज्यामिति विधि बोलते हैं, ठीक है। अच्छा ज्यामिति विधि, पॉइंट पॉइंट मेथड या आर्क मेथड एक ही बात है। इसका फॉर्मूला होगा elasticity of supply is equal to delta का क्यू अपॉन में डेल्टा का पी इंटू में पी अपॉन में क्यू। यहाँ पे नेगेटिव नहीं आता, जैसे डिमांड में देखोगे नेगेटिव आता था ना, यहाँ नेगेटिव नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि प्राइस और क्वांटिटी में एक धनात्मक संबंध होता है, पॉजिटिव रिलेशनशिप होता है। इसकी अगर मैं बात करूँ elasticity of supply is equal to हमारे पास percentage change in quantity demand, percentage change in quantity supplied upon में परसेंटेज चेंज इन प्राइस। हिंदी में लिख लीजिएगा भाई कि जो वस्तुओं की कीमत में, सॉरी, पूर्ति की मात्रा में प्रतिशत बदलाव, लिखो पूर्ति की मात्रा में प्रतिशत बदलाव अपॉन में, है ना, आ, कीमत में प्रतिशत बदलाव, ठीक है, अपॉन में कीमत में प्रतिशत बदलाव, ये प्रतिशत विधि का फॉर्मूला है। एक एक करके क्वेश्चन करते हैं। अगर मैं बात करूं ज्योमेट्रिक मेथड की, तो ज्योमेट्रिक मेथड में दोस्तों क्या ऐसा क्वेश्चन आएगा, समझो। जैसे मान के चलो एक कोई क्वेश्चन है, मैंने लिखा किसी वस्तु की प्राइस थी हमारे पास दस, अचानक प्राइस बढ़ गई, अचानक प्राइस बढ़ गई हमारे पास पंद्रह। जब प्राइस दस था तो उसने कितनी क्वांटिटी सप्लाई की, क्वांटिटी सप्लाई की सौ यूनिट, ठीक है। जैसे ही कीमत बढ़ गई तो कीमत के बढ़ने से, कीमत के बढ़ने से उसने सप्लाई भी बढ़ा दी, कितनी कर दी, डेढ़ सौ यूनिट कर दी। क्या कर दी, डेढ़ सौ यूनिट कर दी। अब पूछ रहा है सही भैया पूर्ति की लोच ज्ञात कीजिए, ये पूछ रहा है कि पूर्ति की लोच ज्ञात कीजिए। तो elasticity of supply is equal to delta का क्यू अपॉन में delta P into P upon में क्या कर दिया बताओ, क्यों कर दिया, समझ गए दोस्तों, इंटू में पी अपॉन में Q. Elasticity of supply is equal to delta Q कितना है, डेल्टा क्यू दोस्तों कितना है, तो डेल्टा क्यू मतलब क्या, change in quantity, Q one minus का क्यू, डेल्टा क्यू कितना, क्यू वन कितना एक सौ पचास माइनस का कितना सौ, तो डेल्टा क्यू कितना हो जाएगा दोस्तों, पचास यूनिट हो जाएगा। कितना हो जाएगा, पचास यूनिट हो जाएगा। तो यहाँ दोस्तों पचास हो जाएगा। डेल्टा पी कितना है, डेल्टा पी मेरे दोस्तों कितना है बताओ, पी वन माइनस का पी कितना हो जाएगा, delta P, P one minus का पी, पी वन कितना पंद्रह माइनस का कितना दस, तो डेल्टा पी कितना हो जाएगा हमारे पास पाँच। बोलो ना एक बार, हमारे पास पाँच इंटू में पी कितना है, पी हमारे पास दस, क्यू कितना है बताओ हमारे पास सौ। तो इस तरीके से पाँच धाम में पचास और ये जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, और दस से दस कैंसिल हो जाएगा। तो elasticity of supply is equal to कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। समझ गए दोस्तों, कितना आ जाएगा, elasticity of supply is equal to one आ जाएगा। सिंपल क्वेश्चन। ऐसे ही हमारे पास कुछ क्वेश्चंस दिए होते हैं आपको, मैंने इसी पैटर्न पे कल भी मैंने क्वेश्चंस कराया था, तो कई बार इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई पूछ लेगा निकालने के लिए, कई बार इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड पूछ लेगा निकालने के लिए। सिंपल है, मेथड में मतलब एक प्रकार से, मतलब एक फॉर्मूले में जैसी वैल्यू पुट करोगे आंसर आ जाएगा। आगे बढ़े दोस्तों, हमारे पास अगला जो आता है उसको बोलते हैं परसेंटेज मेथड। यहाँ पे अगला जो मेथड आता है उसको बोलते हैं प्रतिशत विधि यानी परसेंटेज मेथड। अब इसको देखते हैं, elasticity of supply is equal to हमारे पास percentage change in quantity demanded है ना, अपॉन में percentage change in price, sorry percentage change in ना क्वांटिटी सप्लाइड, जो एक पूर्ति की मात्रा में बदलाव, लिखना पूर्ति की मात्रा में प्रतिशत बदलाव अपॉन में कीमत में प्रतिशत बदलाव। क्या लिखोगे, कीमत में प्रतिशत बदलाव, ठीक है। तो अगर मान के चलो हमारे पास इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई दिया जीरो पॉइंट का फाइव और परसेंटेज चेंज इन, ठीक है, क्वांटिटी सप्लाइड जो दिया हुआ है क्वेश्चन में, परसेंटेज इन क्वांटिटी सप्लाइड दिया हमारे पास मान लो ट्वेंटी परसेंट, कितना दिया हुआ है ट्वेंटी परसेंट। अब आपसे कोई पूछे कि भैया परसेंटेज चेंज इन प्राइस निकालो, परसेंटेज चेंज इन प्राइस निकालो, कितना आएगा, चलो बताओ।
तो अभी हम लोगों ने यही सेम फॉर्मूला लगाना है, same formula. Elasticity of supply कितना दिया हुआ, जीरो पॉइंट का फाइव दोस्तों, जीरो पॉइंट का फाइव दिया हुआ है। परसेंटेज इन क्वांटिटी सप्लाइड कितना दिया हुआ है हमारे पास, पूर्ति की मात्रा में बदलाव जो दिया हुआ ट्वेंटी परसेंट, ये दिया नहीं हो, एक्स निकाल दो, एक्स ना, तो हमारे पास ये देखो क्या हो जाएगा, ये एक्स इधर कर दो तो ट्वेंटी परसेंट ना अपॉन में जीरो पॉइंट का फाइव कर देंगे, पॉइंट हटाए जीरो बटा पाँच चौके बीस, यहाँ पर जीरो, तो एक्स की वैल्यू कितनी होगी फोर्टी। तो हमारे पास जो कीमत में, कीमत की <clears throat> कीमत की मात्रा में जो बदलाव आएगा, कीमत की जो मात्रा में बदलाव आएगा वो कितना आएगा दोस्तों, फोर्टी परसेंट। कितना आएगा दोस्तों, फोर्टी परसेंट आएगा। कीमत की मात्रा में बदलाव जो परसेंटेज इन प्राइस जो आएगा वो फोर्टी परसेंट आएगा। दोस्तों सभी को समझ में आ गया? एक बार जल्दी से फास्ट मुझे हाँ या ना में जवाब दो। चलिए मैं चाहता हूं कि एक बार जल्दी से फास्ट आप लोग मुझे हाँ या ना में जवाब दो। कीमत की मात्रा में बदलाव कितना आएगा हमारे पास, इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई हमारे पास ये देखने को मिल गया। आगे डिस्कस करें। अब आइए हम लोग बात करते हैं डिग्री ऑफ इलास्टिसिटी, है ना, डिग्री ऑफ इलास्टिसिटी। चलो नेक्स्ट हमारे पास टॉपिक आता है डिग्री ऑफ इलास्टिसिटी। अब इलास्टिसिटी की बात करते हैं हम लोग, पूर्ति की लोच की हम लोग क्या करेंगे, पूर्ति की लोच की डिग्री ज्ञात करेंगे। तो पूर्ति की लोच की डिग्री ज्ञात करेंगे, इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई की डिग्री, है ना, इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई की डिग्री ज्ञात करेंगे। चलो एक बार जल्दी से फास्ट बताओ, कोई डाउट है यहाँ तक? मैं सभी के कमेंट्स को देख रहा हूँ, एक बार जल्दी से फास्ट बताओ, है ना। किसी भी विद्यार्थी को अगर कोई डाउट है आप लोग जल्दी से फास्ट मुझे बताओ। कम ऑन मेरे भाई, बोलो जल्दी से फास्ट। किसी भी विद्यार्थी को कोई डाउट है पूछो जल्दी से। स्टार्ट करें डिग्री ऑफ इलास्टिसिटी। चलो मेरे भाई डिग्री ऑफ इलास्टिसिटी स्टार्ट करें। ओह।
चलो देखते हैं। डिग्री ऑफ इलास्टिसिटी जनरली हमारे पास ना पाँच डिग्री होती है। कितनी होती है? पाँच डिग्री, पाँच डिग्री होती है, ठीक है। कितनी होती है? पाँच डिग्री। अब मैं यहाँ पे पाँच डिग्री मैं यहाँ पे बना के दिखाता हूँ, फिर उनका डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन भी करूंगा, ठीक है। सबसे पहले जैसे इलास्टिसिटी अगर सप्लाई बनाते हो तो elasticity of supply is equal to हमारे पास वन होता है, है ना। पहले तो चलो चलो पहले जीरो पर, फिर इसके बाद या इन्फिनेटिव से स्टार्ट करते हैं, इन्फिनेटिव, फिर हमारे पास जीरो, फिर इस तरीके से elasticity of supply is equal to हमारे पास, है ना, is equal to one, elasticity of supply is less than one और elasticity of supply is more than one, ठीक है। समझ में आया कि नहीं है? इसको बोलते हैं क्या? परफेक्टली, परफेक्टली इलास्टिक सप्लाई। क्या बोलते हैं? परफेक्टली इलास्टिक सप्लाई, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? Perfectly inelastic supply, inelastic supply, ठीक है। चलो यहाँ लिख दे रहा हूँ, ध्यान सुनना। यहाँ पे इसको क्या बोलते हैं? यूनिटरी इलास्टिक, है ना, इकाई के बराबर लोच। क्या बोलते हैं इसको? इकाई के बराबर लोच, यूनिटरी इलास्टिक सप्लाई, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आता है क्या? हमारे पास इसको क्या बोलेंगे बताओ? इलास्ट, ये लेस इलास्टिक, क्या बोलेंगे? Less elastic, less elastic supply. और इसको क्या बोलेंगे बताओ, बो-, बोलो जल्दी से फास्ट। इसको बोलेंगे मोर इलास्टिक, है ना, मोर इलास्टिक। क्या बोल देंगे दोस्तों? मोर इलास्टिक सप्लाई, पक्का। या तो इसको हम लोग इन इलास्टिक भी बोला करते हैं, इन इलास्टिक भी बोला करते हैं, और इस इला-, इन इलास्टिक सप्लाई भी बोला करते हैं, और इसको हम लोग इलास्टिक सप्लाई भी बोला करते हैं, इलास्टिक सप्लाई भी बोला करते हैं। इसको नोट डाउन कर लीजिए, अगर कोई डाउट है तो मुझसे पूछिए। चलिए ये डिग्री जल्दी से फास्ट नोट डाउन कीजिए, इसके बाद फिर अगर कोई डाउट है तो हमसे पूछिए। अच्छा एक बात बताओ, ये डिग्री का डायग्राम किस किस को आइडिया है? डिग्री का डायग्राम है ना, आह, थोड़ा मैं पानी पी लेता हूँ यार, थोड़ा अजीब सा लग रहा है मुझे। चलो स्टार्ट करें बनाना। अब हम लोग क्या करेंगे, अच्छा यहाँ पे, अच्छा दोस्तों एक बात समझो, जैसे यहाँ पे इलास्टिक अंतर कितना है पता सप्लाई डिमांड में, यहाँ पे डिग्री की, अगर मैं डिग्री की बात कर रहा हूँ तो degree of elasticity of supply और degree of elasticity of demand, अगर मैं डिमांड की भी बात करूँ यहाँ पे डिग्री ऑफ इलास्टिसिटी ऑफ या तो सप्लाई की बात कर लो चाहे डिमांड की बात कर लो, बात एक ही है, दोनों में कोई भी अंतर नहीं है दोस्तों, कोई भी अंतर ऐसा खास नहीं है। बस यहाँ पे सप्लाई की जगह क्या लगा देना है, डिमांड लगा देना है, यहाँ पे सप्लाई की जगह डी लगा देना, हो गई बात। डायग्राम बिल्कुल एज इट इज बनेगा, डायग्राम बिल्कुल एज इट इज बनेगा, हमारे पास नाम भी बिल्कुल एज इट इज होगा, ना नाम में चेंज होगा ना डायग्राम में चेंज होगा, ठीक है। जैसे देखो अगर इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई अगर इन्फिनिटिव के बराबर होगा तो उसका जो डायग्राम बनेगा कुछ इस तरीके से बनेगा, एक्स वाई, Elasticity is equal to infinitive, simple. यहाँ पे क्वांटिटी सप्लाइड हो जाएगा और हमारे पास क्या हो जाएगा, क्वांटिटी यहाँ पे प्राइस हो जाएगा। समझ गया दोस्तों। अब यहाँ पे elasticity of supply is equal to क्या हो गया हमारे पास, इन्फिनेटिव हो गया। ये बिल्कुल पैरेलल टू क्या होता है बताओ, एक प्रकार से पैरेलल टू एक्स एक्सेस होता है। क्या होता है दोस्तों, ये कहीं ना कहीं पैरेलल टू एक्स एक्सेस होता है। समझ गए कि नहीं समझ गए? ठीक है, ये पैरेलल टू क्या होगा दोस्तों, ये एक्स एक्सेस होगा। ठीक है, चलो अगर मैं बात करूं <clears throat> आगे, नेक्स्ट आता है हमारे पास इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई। अगर मान लो जीरो के बराबर होगा तो जीरो जो होगा हमारे पास वो कहीं ना कहीं पैरेलल टू वाई एक्सेस होगा। पैरेलल टू क्या होगा बताओ, वाई एक्सेस होगा। ये यहाँ पे क्वांटिटी सप्लाइड कर दी हमने और हमारे पास ये क्या हो गया बताओ, प्राइस कर दिया। अगर इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई जीरो के बराबर होगा, अगर डिमांड है तो E D is equal to zero लिख, मतलब बस यहाँ पे सप्लाई की जगह डी लिख दो। अगर आप सप्लाई की जगह डी लिख दोगे तो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का कर्व बन जाएगा। बनाना बिल्कुल एज इट इज है, बनाना बिल्कुल एज इट इज ही है दोस्तों। आगे बढ़े, हमारे पास नेक्स्ट आता है क्या, अगर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, अगर मान लो elasticity of demand is more than one, elasticity of supply is more than one होगा। सो अगर हम लोग बात करें सप्लाई की बात बना रहे हैं ना, तो इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई अगर मोर देन वन होगा तो हमारे पास ये हो जाएगा। तो ये इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई वो एक से अधिक है, पक्का। चलो बहुत बढ़िया। और इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई अगर मान के चलो लेस देन वन बनाना है तो इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई अगर लेस देन वन बनाना तो ये हमारे पास हो जाएगा elasticity of supply is less than one, पक्का। चलो बहुत बढ़िया। और इस केस में अगर मैं बात करूं, इस केस में दोस्तों सुनना ध्यान से, इस केस में हमारे पास अगला जो आता है इलास्टिसिटी, अगर मैं बात करूं इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई, ये चार हो गया ना, एक और डायग्राम हुआ इज इक्वल टू वन, तो इस केस में हमारे पास जो सप्लाई बनेगा वो बिल्कुल 45 डिग्री पे बनेगा। और इस केस में जो हमारे पास ये वाला जो सप्लाई कर्व होगा, इस केस में ये हमारे पास इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई जो होगा वो वन के बराबर होगा। समझ गए दोस्तों, ये समझ गए कि नहीं समझ गए? और अगर मैं बात करूँ ये पूरा का पूरा कंबाइंड डायग्राम बनाने की कोशिश करूँ, है ना, पूरा का पूरा अगर मैं कंबाइंड डायग्राम बनाऊँ तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से मैं कंबाइंड डायग्राम बना सकता हूँ। ये हमारे पास पूरा ये इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई वन के बराबर हो गया, एक ये हो गया, ठीक है, और एक ये हो गया, ठीक है, इस तरीके से हमारे पास है ना, आ, ये हमारे पास एक ये हो गया और एक हमारे पास ये हो गई, ठीक है। हमने पूरा का पूरा हमने एक कंबाइंड डायग्राम बना दिया। ये elasticity of supply is equal to हमारे पास जीरो, ये elasticity of supply is equal to infinitive, ये elasticity of supply is less than one, ठीक है, इज लेस देन वन हो गया। और इस तरीके से ये elasticity of supply is more than one, ये elasticity of supply is equal to one, ठीक है। ये हमने पांचों डिग्री हमने एक सिंगल डायग्राम में हमने क्या कर दिया बताओ, हमने बना दिया, ठीक है दोस्तों। क्वांटिटी सप्लाइड हो गया हमारे पास और हमारे पास ये हो गया क्या बताओ प्राइस। ये पांचों डिग्री हमने बना दी किसकी बताओ, हाँ सप्लाइड की। हमने दोस्तों पांचों डिग्री जो भी हमने बनाई है वो हमने किसकी बनाई है बताइए, हमने प्राइस की बनाई है। कोई डाउट है एक बार जल्दी से फास्ट बताओ। हम्म चलो बताओ जल्दी से फास्ट, है ना, तो जल्दी से फास्ट बताओ, इसको हम लोग लोचदार बोलते हैं। क्या बोलते हैं बताओ? एक प्रकार से लोचदार बोलते हैं, लोचदार, वो लो, इसको लोचदार बोला करते हैं। इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई जो होगा अगर वो जीरो के बराबर होगा तो हम लोग उसको बेलोचदार बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बेलोचदार, बेलोचदार बोला करते हैं। और अगर एक से अधिक होगा, ठीक है, अगर मेरे प्यारे दोस्तों एक से अधिक होगा तो उसको क्या बोलते हैं बताओ जल्दी से फास्ट। एक से अधिक होगा तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? एक से बड़ा होगा तो हमारे पास उसको लोचदार बोलते हैं। मतलब देखो इसको बोलते हैं बिल्कुल लोचदार, उसको क्या बोलेंगे बताओ? बिल्कुल बेलोचदार। और उसको एक से अधिक होगा तो उसको क्या बोलेंगे? लोचदार, ठीक है ना, समझ में आया कि नहीं है? और अगर एक के बराबर होगा तो कहीं ना कहीं क्या होगा बताओ? एक प्रकार से हमारे पास इकाई के बराबर लोच होगा, है ना, क्या होगा? इकाई के बराबर लोच होगा। इस तरीके से हम लोग उसको मार्किंग कर सकते हैं। डिमांड वाला बना लोगे नहीं बना लोगे? डिमांड वाला मैं बना के दिखा दूँ। चलो degree of elasticity in demand ये भी बना लेते हैं, degree of elasticity in demand ये भी बना लेते हैं, ठीक है, इन डिमांड। तो degree of elasticity in demand ये भी बना लेते हैं भाई, छह डिग्री होते हैं, ठीक है, छह डिग्री होंगे। आइए हम लोग छह डिग्री को हम लोग समझते हैं। तो ये हो गया ना, ठीक है, चलो चलो छह डिग्री को बनाते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले elasticity of demand is equal to, अगर हमारे पास इन्फिनेटिव है ना, इन्फिनेटिव है तो हमारे पास देखो यहाँ पे elasticity of demand is equal to क्या हो जाएगा बताओ, इन्फिनेटिव है ना। यहाँ पे हमने क्या लिख दिया, क्वांटिटी डिमांडेड कर दिया, और यहाँ पे हमने प्राइस कर दिया, ठीक है भाई। अगर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो है अगर हमारे पास जीरो के बराबर है तो इस केस में एक्स ओ वाई हो गया हमारे पास, ये क्वांटिटी डिमांड डिमांडेड हो गया और ये हमारे पास प्राइस हो गया। तो जीरो हमारे पास इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड बराबर zero, parallel to X axis होगा। और इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो होगा है ना, अगर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो होगा हमारे, अगर हमारे पास एक के बराबर होगा तो एक के बराबर का मतलब क्या हुआ, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड ये बिल्कुल बिल्कुल क्या होगा, बिल्कुल हमारे पास 45 डिग्री, 45 डिग्री कराऊँ, सॉरी, ये हमारे पास देखो ये हो गया, तो elasticity of demand is equal to हमारे पास वन होगा पक्का। अगर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड अगर एक से अधिक है तो इसका मतलब एक से अधिक होगा, होने का मतलब क्या हुआ, फ्लैटर होगा। तो फ्लैटर का मतलब क्या हुआ, फ्लैटर का मतलब क्या होगा, कुछ इस तरीके से होगा, कुछ इस तरीके से होगा, ये, ये होगा हमारे पास। ये जो डिमांड कर्व आया ना, ये हमारे पास इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो होगा वो एक से अधिक होगा, और इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो होगा वो एक से कम की बात करें तो वो कैसा होगा बताइए, वो होगा स्टीपर। कैसा होगा, वो स्टीपर होगा, ये ऐसे होगा, है ना, कुछ इस तरीके का डिमांड का बनेगा, कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो ये जो डिमांड कर्व होगा वो ओरिजिन से बिल्कुल नज़दीक होगा। इस केस को हम लोग क्या बोलेंगे, elasticity of demand is less than one बोलेंगे। समझ गए दोस्तों, elasticity of demand is less than one बोलेंगे। क्लियर है, कोई डाउट है आप लोग मुझे ज़रूर बताएँ। उम्मीद करता हूँ सारा का सारा मैंने degrees of elasticity of demand, degrees of elasticity of supply ये हमने आपको करा दिया, ठीक है।
हालांकि वैसे हम लोग बहुत डिटेल में कराते हैं, आप सभी को पता चूंकि पूरा का पूरा सिलेबस एक छोटे से वीडियो में, मतलब maximum part of the syllabus हमें एक छोटे से वीडियो में करना है, तो आप इस चीज़ को समझते हुए करिएगा कि सर कहीं ना कहीं हम लोग को एक रिवाइज करा रहे हैं कि इसका डायग्राम ऐसा बनता है, इसका डायग्राम ऐसा बनता है, इसका डायग्राम ऐसा बनता है। ये आपको एक माइंड मैपिंग में दे रहा हूँ, बट अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो ये भी मैंने आपको डिटेल में बहुत स्लो स्लो मैनर में एक एक डायग्राम को बहुत अच्छे से मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है। जाके यूट्यूब पे प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप लोग वहाँ जाके देख सकते हैं। बढ़े दोस्तों आगे, है ना, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, मांग के लोच वाले चैप्टर में। तो अभी हमने कितना पार्ट कर लिया, अभी हमने चार चैप्टर कर लिए। कितने चैप्टर कर लिए? चार। डिमांड, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, पूर्ति मतलब एक प्रकार से सप्लाई और इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई, ये हमने चार चैप्टर बहुत अच्छे तरीके से हमने कर लिए। अब हम लोग एक अगले चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं। अगला चैप्टर आता है हमारे पास जो स्टूडेंट की बहुत ज़्यादा डिमांड होती है, वो है forms of market. Forms of market मतलब क्या, बाजार के प्रकार, बाजार के प्रकार। आइए समझते हैं। ये भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है हर एक विद्यार्थी को। अब इस बाजार के प्रकार को भी हम लोग यहाँ पे समझ लेते हैं। क्या होता है बाजार के प्रकार। देखिए, अगर मैं बाजार की बात करूँ, किसी भी बाजार में चले जाओगे ना तो वहाँ पे दो प्रकार के लोग मिलेंगे। दो प्रकार के लोग, मतलब एक, एक तो बायर मिलता है, एक सेलर मिलता है, है ना, एक क्रेता और विक्रेता। तो क्रेता और विक्रेता जब मिलते हैं आपस में और वस्तुओं का एक प्रकार से विनिमय करते हैं, है ना, एक समझो ध्यान से, एक प्रकार से बाजार होता क्या, a place where goods and services are exchange, a place, a place where goods and services are exchange, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक ऐसा प्लेस जहां पे वस्तुओं का क्या किया जाए, एक प्रकार से विनिमय किया जाए इन टर्म्स ऑफ मनी, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक प्रकार से हम लोग वो बाजार बोलते हैं। चलिए, हमें बाजार की डेफिनेशन तो पूछेगा नहीं, हम लोग बिल्कुल मेन मेन मुद्दे पे बात करते हैं तो हम बिल्कुल अपने मुद्दे से भटकेंगे नहीं। बाजार के प्रकार कितने होते हैं बताइए, बाजार के प्रकार कितने होते हैं, टाइप्स कितने होते हैं बताओ, टाइप्स ऑफ मार्केट। हालांकि होते तो बहुत सारे हैं, ठीक है, बहुत सारे टाइप्स होते हैं, बट हमें पढ़ना उतना ही है जितना हमारे सिलेबस में है, जितना हमारे सिलेबस में जो हमें बिल्कुल अच्छे तरीके से हमारे एग्जाम में बिल्कुल काम आने वाला है। सबसे पहला क्या है, उसको बोलते हैं परफेक्ट कॉम्पिटिशन मार्केट। सबसे पहला क्या है, perfect competition market. Perfect competition market को हम लोग क्या बोलते हैं, पूर्ण प्रतिस्पर्धा बाजार। बाजार क्या बोलते हैं, चलो लिख लेना हिंदी में, पूर्ण प्रतिस्पर्धा बाजार। दूसरा होता है हमारे पास, उसको बोलते हैं मोनोपोली मार्केट। मोनोपोली मार्केट को लिखना एकाधिकार बाजार। क्या बोलोगे, एकाधिकार बाजार, ठीक है ना, मोनोपोली मार्केट, उसको क्या बोलते हैं, एकाधिकार बाजार, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, उसके बाद हमारे पास आता है क्या, मोनोपोलिस्टिक। मोनोपोलिस्टिक नो दोस्तों, मोनोपोलिस्टिक मार्केट होगा। तीसरा नेक्स्ट चौथा आता है, सॉरी चौथा आता है हमारे पास ओलिगोपोली मार्केट। ओलिगोपोली मार्केट इसको बोलते हैं, ओलिगोपोली मार्केट को बोलते हैं अल्पाधिकार बाजार। क्या बोलते हैं, अल्पाधिकार बाजार। अब एक एक करके हम लोग बाजार के बारे में समझेंगे। हालांकि अभी ड्यूपोली भी होती है, मोनोप्सोनी मार्केट भी होती है, बट ये आपको पढ़ना नहीं है। ये चार प्रकार के मार्केट हैं, इन पे ही प्रश्न जो है अधिक से अधिक हमारे बनते हुए देखने को मिलता है। सबसे पहला हमारे पास जो शुरुआत होती है उसको बोलते हैं परफेक्ट कंपटीशन मार्केट।
अब यहाँ पे पूर्ण प्रतिस्पर्धा बाजार क्या होता है इसको समझते हैं। लिखिएगा, पूर्ण प्रतिस्पर्धा बाजार क्या होता है इसको समझते हैं। आइए दोस्तों एक एक करके हम लोग क्या करते हैं इस पूरे टेबल के जरिए, है ना, हम लोग क्या करते हैं एक एक करके सारे फीचर्स लिखते हैं। एक ऐसी बाजार होती है, एक ऐसी बाजार होती है जहां पे बहुत सारे बायर, बहुत सारे सेलर होते हैं। आइए मैं आपको एक छोटे से क्विक रिवीजन के जरिए मैं आपको समझाता हूँ। आइए हम और आप चलते हैं सब्जी मंडी। जैसे हम आप जब सब्जी मंडी में जाएंगे तो मुझे बताओ वो आलू बेचने वाला कोई एक व्यक्ति होता है क्या? नहीं, आलू बेचने वाला कोई एक व्यक्ति नहीं होता, बहुत सारे सेलर होते हैं भाई आलू बेचने वाले, बिल्कुल बगल बगल में बैठे होते हैं। वो भी बीस में बेच रहा है, वो भी बीस में बेच रहा है, उसका भी बिल्कुल सेम क्वालिटी का आलू है, उसका भी सेम क्वालिटी का आलू है, पूरे बाजार में सेम क्वालिटी का आलू है और रेट बिल्कुल एकदम सेम है। समझ रहे हो मेरी बात को? तो इसका मतलब क्या हुआ, सेलर मतलब विक्रेताओं की संख्या इतनी अधिक है। अब बताओ आलू खरीदने वाला कोई एक व्यक्ति जाता है क्या बाजार उसमें सब्जी मंडी में? नहीं। तो भाई क्रेता मतलब बायर्स की भी संख्या बहुत अधिक है। इसका मतलब क्या हुआ, एक ऐसा सिचुएशन, एक ऐसा पॉइंट, एक ऐसा बाजार जहां पे बायर्स और सेलर्स की संख्या बहुत अधिक हो, बायर्स और सेलर्स की संख्या क्या हो, बहुत अधिक हो। तो पहला पॉइंट हमारे पास ये निकल के आता है क्या कि there is a very large number of, मेरे प्यारे दोस्तों इसका मतलब क्या हो, बायर्स एंड सेलर, क्रेता और विक्रेताओं, हिंदी में बोल रहा हूं लिखते रहिएगा भाई, क्रेता और विक्रेताओं की संख्या बहुत अधिक होती है। क्या लिखोगे, लिखोगे, क्रेता और विक्रेताओं की संख्या बहुत अधिक होती है। अब एक बात बताओ, अब मान के चलो उस पूरे बाजार में ऑलरेडी दस हजार आलू बेचने वाले हैं, मैं एक नया मान के चलो किसान हूं, मैं एक नया किसान हूं और मैं सोचता हूं कि मुझे भी अपनी आलू बेचना है, मुझे भी मैं आलू बेचना चाहता हूं। बाजार में चल रहा है दस रुपए किलो आलू, तो मैं जाके क्या पंद्रह रुपए किलो बेच सकता हूं क्या? आप कहोगे सर जी कैसी बात कर रहे हो, दस रुपए किलो में बेचने वाले आलू हमारे पास दस हजार विक्रेता हैं बाजार में, आप पंद्रह रुपए में बेचोगे एक आलू नहीं बेच पाओगे, एक किलो आलू नहीं बेच पाओगे, तो आपको लॉस होगा। मैंने कहा भाई फिर मैं क्या करूं? तो आप कहोगे सर जी बाजार में जो दस रुपए किलो आलू चल रहा है ना उसी को अपना कीमत बना लो, बाजार से कीमत ले लो सर आप, है ना। तो मतलब क्या, इसमें जो व्यापारी होता है एक प्राइस टेकर होता है। क्या होता है? प्राइस टेकर। बोलो जल्दी से fast. Under perfect competition market जो व्यापारी होता है वो क्या होता है? प्राइस टेकर होता है। पक्का ना? पक्का, मतलब मूल्य को स्वीकार करता है ना, मूल्य स्वीकार करता होता है, एक प्रकार से मूल्य को वो स्वीकार करता है। ठीक है, नेक्स्ट आगे डिस्कस करें दोस्तों, है ना। नेक्स्ट हम लोग आगे बात करते हैं। अब इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट बात ये होती है कि जैसा एक इसमें एक प्रकार की गुड्स होती हैं जिसको बोलते हैं हम लोग होमोजीनियस गुड्स। क्या बोलते हैं? होमोजीनियस गुड्स। दोस्तों ये होमोजीनियस गुड्स क्या होता है बता सकते हो? एक ऐसे गुड्स जिनका जिनका शेप, जिनका साइज, एक ऐसे वो दो गुड्स जिनका शेप हो, चाहे साइज हो, चाहे क्वालिटी हो, चाहे दोस्तों टाइप हो। समझना ध्यान से मैंने क्या बोला, ऐसे वो दो गुड्स जिनका शेप, साइज, क्वालिटी, टाइप इत्यादि सब कुछ क्या हो, बिल्कुल हूबहू एकदम सेम हो। सेम मतलब क्या, एकदम बिल्कुल हूबहू बिल्कुल एक जैसा हो। ठीक है, जैसे अगर मैं बात करूं, आप चाहे पेट्रोल किसी भी पेट्रोल टंकी से डलाते हो, सबका शेप, साइज, टाइप, क्वालिटी सबका एक जैसा होता है।
है ना, सबका एक जैसा होता है, है कि नहीं है? तो एक प्रकार के पेट्रोल क्या हुआ, एक प्रकार का होमोजेनियस गुड्स हुआ। इसी तरीके से आज तो हालाँकि आलू की बड़ी क्वालिटी आने लगी। आज से 200 साल पहले की बात करो, 200-300 साल पहले की बात करोगे तो 200-300 साल पहले आलू जैसा आलू होता ना, एक आलू सभी विक्रेताओं पे बिल्कुल एक जैसा, same size, same type, same quality एक जैसा ही मिलता था, है कि नहीं है? तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक ऐसा बाजार जहाँ पे होमोजीनियस गुड्स मिलता है। मतलब क्या, जिनका शेप, मतलब जिनका शेप, साइज, कलर, टाइप सब कुछ क्या हो, एक जैसा हो, उसको क्या बोलते हैं, होमोजीनियस गुड्स बोलते हैं। तो ये परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में देखने को मिलता था। आगे डिस्कस करें। अब इसके बाद अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे फर्म प्राइस टेकर होता है। अब इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, तो कोई भी, कोई भी व्यापारी, कोई भी व्यापारी दोस्तों अपनी अलग कीमत पर नहीं बेच सकता। अगर अपनी अलग कीमत पर बेचना चाहता है अपने अनुसार तो उसको वो लॉस होगा, है कि नहीं है? तो मैं यही बोल सकता हूँ क्या कि यहाँ पे जो प्राइस होगा वो क्या होता है, कांस्टेंट होता है। प्राइस कांस्टेंट मतलब क्या, एक प्रकार का मूल्य जो होता है वो क्या होता है बताओ दोस्तों, स्थिर होता है। अब जैसे यहाँ पे जो प्राइस है, यहाँ पे प्राइस क्या होगा, बिल्कुल मूल्य स्थिर होगा। मूल्य मान के चलो पांच रुपए है तो वो स्थिर होगा, चाहे मैं एक एक बेचूं, एक किलो बेचूं, चाहे दो किलो, चाहे तीन किलो, चाहे चार किलो, चाहे पांच किलो, मूल्य क्या होगा, स्थिर होगा। टोटल रेवेन्यू का मतलब क्या होता है, कुल आगम। जैसे मान के चलो सेल, सेल का फॉर्मूला मैंने आपको पढ़ाया हुआ है क्या, प्राइस इंटू में क्वांटिटी, है ना। तो पांच इंटू में एक पांच, पांच इंटू में दो दस, पांच इंटू में तीन पंद्रह, ये कितना होता है, हो जाएगा बीस, ये कितना हो जाएगा पच्चीस। तो इस तरीके से अगर मैं बात करूं <clears throat> ए आर निकालो कि कितना हमारे पास औसत आगम हुआ, तो ए आर का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, ए आर का फॉर्मूला टी आर अपॉन में क्यू। भाई जैसे टी आर का फॉर्मूला, ये जो टी आर निकाला है ना, टी आर, इसका फॉर्मूला होता है पी इंटू में क्यू, पढ़ा होगा आपने, मैंने पढ़ाया हुआ है। ए आर का फॉर्मूला क्या होता है, टी आर अपॉन में क्यू, ठीक है। तो टी आर अपॉन में क्यू मतलब क्या, पांच अपॉन में एक कितना पांच, दस अपॉन में दो कितना पांच, पंद्रह अपॉन में तीन कितना पांच, बीस अपॉन में चार कितना पांच, पच्चीस अपॉन में पांच कितना पांच, ठीक है। एम आर का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, एम आर का फॉर्मूला होता है टी आर का एन में से टी आर का N minus one, T R का एन में से टी आर का एन माइनस वन, ये फॉर्मूला होता है। तो अगर मैं एम आर निकालूं दोस्तों, अगर मैं एम आर निकालूं यहाँ पे, तो एम आर निकालो भाई, चलो, तो टी आर पहले लेवल पर टी आर बराबर होता है, तो ये हमारे पास पाँच हो गया, ये कितना हो गया पाँच हो गया, ये कितना हो गया पाँच हो गया, ये कितना हो गया पाँच हो गया, मतलब एक प्रकार से टी आर का एन में से टी आर का एन माइनस वन, तो ये इस तरीके से हम लोग निकालते हैं, ठीक है दोस्तों। अगर मैं देखोगे, अगर आप ये, अगर यहाँ पे एक ऑब्जर्वेशन करोगे तो ऑब्जर्वेशन ये कहता है कि प्राइस कितना है बताओ, आपने कहा सर पाँच, सर ए आर कितना है बताओ, ए भाई प्राइस कितना है पाँच, ए आर कितना है पाँच, भाई ए आर कितना है पाँच, सर एम आर कितना है, सर एम आर भी हमारे पास क्या है <clears throat> पाँच है। तो इसका मतलब सर क्या हुआ कि जब प्राइस कांस्टेंट हुआ, जब दोस्तों प्राइस कांस्टेंट, अभी हमने देखा क्या जब प्राइस कांस्टेंट हुआ, जब मूल्य स्थिर हुआ, तो प्राइस और ए आर और एम आर तीनों क्या होंगे, एक दूसरे के बराबर होंगे। और अगर मैं इसका डायग्राम ड्रॉ करूं दोस्तों, अगर मैं इसका डायग्राम ड्रॉ करूंगा तो कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा आपको, कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। ये एक्स हो गया, ये ओ हो गया, ये वाई हो गया। यहाँ पे लिख दिया हमने क्वांटिटी और यहाँ लिख दिया क्या हमारे पास प्राइस ए आर और एम आर, ठीक है, प्राइस ए आर और एम आर। सबसे पहले हमने क्या लाइन ड्रॉ किया, देखो सबसे पहले हमने लाइन ड्रॉ किया, समझो ये हमने लाइन ड्रॉ किया, मान के चलो ए आर।
हमने लाइन ड्रॉ किया दोस्तों A R A R draw किया। इसी के बाद अगर भाई एम आर अगर ड्रॉ करना है तो जस्ट हमें इसी के ऊपर हमें क्या करना पड़ेगा, ड्रॉ करना पड़ेगा, ठीक है। और अगर मुझे ये ये क्या हो गया, ये हमारे पास एम आर हो गया। क्या हो गया दोस्तों, ये हो गया हमारे पास एम आर। क्या हो गया, ये हो गया हमारे पास एम आर, है ना। तो ये क्योंकि एक दूसरे के बराबर है तो एक दूसरे के ऊपर आएंगे, है ना। और अगर मुझे प्राइस का लाइन ड्रॉ करना है तो प्राइस का लाइन भी हमारे पास कहीं ना कहीं किस पे आएगा बताओ, बिल्कुल इसी के ऊपर आएगा। इसी के ऊपर हमारे पास ये प्राइस की भी लाइन आ जाएगी। तो हमारे पास ये प्राइस की भी लाइन बिल्कुल इसी के ऊपर आ जाएगी। तो ए आर बराबर एम आर बराबर प्राइस, मतलब क्या हुआ कि अगर मूल्य स्थिर होंगे, अगर प्राइस कांस्टेंट है, सुनो ध्यान से, अगर मूल्य स्थिर होंगे या अगर प्राइस कांस्टेंट है तो प्राइस ए आर और एम आर, क्या बोला मैंने, प्राइस ए आर और एम आर तीनों एक दूसरे के ऊपर होंगे, तीनों एक दूसरे के ऊपर होंगे, तीनों एक दूसरे को कोइंसाइड करेंगे। क्या करेंगे, तीनों एक दूसरे के ऊपर कोइंसाइड करेंगे। तो प्राइस बराबर ए आर बराबर एम आर, ये हमारे पास कहानी है, हमारे पास कांस्टेंट है। समझ में आ गया दोस्तों, कोई डाउट है आप लोग मुझे जरूर बताओ। सो अंडर दिस, ठीक है, अंडर दिस मैं बोल सकता हूँ क्या कि इसमें हमारे पास प्राइस बराबर ए आर बराबर हमारे पास क्या होता है बताओ, एम आर होता है। क्यों? क्योंकि भैया प्राइस क्या होता है, मूल्य में दोस्तों क्या होगा, मूल्य स्थिर होगा। प्राइस क्या होगा दोस्तों, मूल्य स्थिर होगा। मैं हिंदी में बोल रहा हूँ, लिख लीजिएगा डायग्राम हमारे पास कुछ इस तरीके से। अच्छा देखिए टी आर क्या है, टी आर पाँच से दस हुआ, दस से पंद्रह, पंद्रह से बीस, बीस से पच्चीस। टी आर बिल्कुल एकदम पॉजिटिवली स्लोप, बिल्कुल क्या करेगा, एकदम पॉजिटिवली स्लोप, बिल्कुल आगे बिल्कुल तेजी से कांस्टेंट तरीके से क्या करेगा, बिल्कुल इंक्रीज करेगा। अगर आप कुल आगम देखो, टोटल रेवेन्यू देखो, तो एक कांस्टेंट तरीके से टीआर क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है। तो आइए हम लोग देखते हैं परफेक्ट कंपटीशन मार्केट। बहुत सारे बायर, बहुत सारे सेलर। पहला large number of buyers, large number of sellers. दूसरा भाई कीमत को स्वीकार करने वाला, कीमत स्वीकार करने वाला प्राइस टेकर, व्यापारी कीमत को बाजार से स्वीकार करता है जो बाजार में चल रहा होता है। तीसरा, इसमें होमोजीनियस गुड्स सब उपलब्ध होते हैं। तीसरा, मूल्य जो है स्थिर होते हैं और कहीं ना कहीं इसमें जो एक प्रकार से जो ए आर होता है, एम आर और कहीं ना कहीं प्राइस जो होता है एक, एक दूसरे के बराबर होता है। छठा, ठीक है, अब अगर हमारे पास देखो छठा बात करें तो हमारे पास जो बायर होता है, बायर को, बायर और सेलर को परफेक्ट नॉलेज होता है। परफेक्ट नॉलेज को लिखना हिंदी में पूर्ण ज्ञान। देखो बायर और सेलर को, जैसे मान के चलो आज मैं किसी भी पेट्रोल पंप से, कोई भी हो, चाहे पढ़ा लिखा हो चाहे अनपढ़ हो, वो किसी भी पेट्रोल से पेट्रोल पंप, पेट, किसी पेट्रोल पंप से पेट्रोल डलवा लेता है। क्यों? क्योंकि उसको पता है पेट्रोल की क्वालिटी एक जैसी है पूरे ऑल ओवर इंडिया, एक जैसी है, है ना। तो इसका मतलब कहीं भी डलवा सकता है, चाहे वो रिलायंस का हो, चाहे हमारे पास एचपी का हो, चाहे इंडियन ऑयल का हो, है कि नहीं है? वो थोड़ी बोलता नहीं हमें यहीं डलवाना, नहीं, समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? तो क्यों? क्योंकि सबको परफेक्ट नॉलेज होते हैं। क्यों? क्योंकि भैया चाहे कोई भी वस्तु है, उस सबकी यहाँ पे बोला क्या हुआ है, इस बाजार में सबकी क्वालिटी एक जैसी है, सारे वस्तु की क्वालिटी एक जैसी है, कि जितने भी वस्तु उपलब्ध है सबकी क्वालिटी एक जैसी है। इसका मतलब अगर क्वालिटी एक जैसा है, इसका मतलब क्या हुआ, सभी जो क्रेता विक्रेता है उनको परफेक्ट नॉलेज है, पक्का। अच्छा, इसके बाद अगर मैं बात करूं सातवां, free entry and exit, free entry, free entry and exit मतलब क्या, Free entry and exit मतलब एक प्रकार से हम लोग बोल सकते हैं क्या, ठीक है, ए फ्री एंट्री एग्जिट का मतलब क्या कि हमारे पास निवेश है ना, एक प्रकार से सॉरी प्रवेश और निकास, प्रवेश व निकास एक प्रकार से क्या है बताओ, एक प्रकार से स्वतंत्र है, स्वतंत्र तरीके से प्रवेश और निकास किया जा सकता है। अरे बताओ यार, दस हजार आलू बेचने वाले दस हजार सेलर हैं, अगर एक सेलर अगर वहाँ से दस हजार में से कम हो जाएगा, क्या उस बाजार पे कोई प्रभाव पड़ेगा क्या? नहीं। तो आराम से अगर एक सेलर अगर दुकान छोड़ के बंद, दुकान बंद करता है, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अगर दस हजार विक्रेता हैं आलू बेचने वाले, एक नया विक्रेता बाजार में आ जाएगा तो कोई प्रभाव पड़ेगा क्या? बोलो ना कमेंट करके, द आंसर इज नो. तो मतलब क्या, कोई भी आए आसानी से, कोई भी आसानी से आए, कोई भी आसानी से चला जाए, भाई बाजार पर कोई प्रभाव पड़ने वाला नहीं है। अब इसके बाद अगर मैं बात करूं, इसमें एक और इंपॉर्टेंट बात, सातवां हो गया, आठवां पॉइंट देखो, आठवां पॉइंट देखो क्या लिखोगे, यहाँ लिख लो, चलो आठवां पॉइंट ये लिख लो, यहाँ आठवां पॉइंट यहाँ लिख लो, चलो देखो क्या लिखोगे कि हमारे पास no advertisement cost, no selling cost, मतलब क्या, एक प्रकार से विक्रय जो है no selling cost, selling cost होता है, इसको एडवर्टीजमेंट कॉस्ट भी बोला करते हैं ना, प्रचार है ना, एक प्रकार से एडवर्टीजमेंट कॉस्ट। तो किसी भी प्रकार का एडवर्टीजमेंट कॉस्ट नहीं होता। आपको कभी देखा सब्जी मंडी का प्रचार करते हुए? बोलो, क्या बाजार में कोई सब्जी मंडी का कोई प्रचार करते हुए देखा है? बता दो, कभी प्रचार करते हुए देखा हो तो कभी टीवी में किसी ने प्रचार किया? The answer is no. तो कोई भी एडवर्टीजमेंट कॉस्ट भी इनका नहीं होता कि भाई बाजार में उस वस्तु को बेचने के लिए है ना, वो कहीं ना कहीं क्या किया जाए, वो एक प्रकार से वो एडवर्टीजमेंट कर रहा है, कोई भी एडवर्टीजमेंट कॉस्ट भी यहाँ पे नहीं होती है। पक्का दोस्तों, कोई डाउट है आप लोग मुझे जरूर बताओ। तो एक जैसा वस्तु, क्योंकि यहाँ पे एक जैसा वस्तु, आइडेंटिकल, एक जैसा वस्तु या होमोजीनियस गुड्स उपलब्ध होते हैं, ठीक है। चलो ये हमारे पास परफेक्ट कंपटीशन मार्केट हो गया। तो परफेक्ट कंपटीशन मार्केट क्या है, इसके मैंने आठ पॉइंट लिखे हुए हैं, कोई डाउट है तो देख लेना। शेड्यूल बनाया हुआ है, परफेक्ट कंपटीशन मार्केट का डायग्राम बनाया हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ लेना। इसमें जो ए आर और एम आर का जो शेप होता है वो पैरेलल टू एक्स एक्सेस होता है दोस्तों। क्या होता है? पैरेलल टू एक्स एक्सेस होता है। नेक्स्ट, अगला बात करते हैं हमारे पास मोनोपोली मार्केट। क्या होता है मोनोपोली मार्केट, जिसको हम लोग बोलते हैं एकाधिकार बाजार। नाम से ही बिल्कुल डरा रहा है ये, नाम से ही ये डरा रहा है क्या? एकाधिकार बाजार मतलब क्या? एक ऐसा बाजार जहां पे एक का अधिकार हो, एक ऐसा बाजार जिसका नाम से ही पता लग रहा है, एक ऐसा बाजार जिस बाजार में एक का अधिकार हो, एक ऐसा बाजार जिस बाजार में क्या हो, एक का अधिकार हो, है ना। तो एक का अधिकार मतलब क्या? एकाधिकार बाजार। अब दोस्तों एकाधिकार बाजार का मतलब क्या कि वो ऐसे बाजार में जहां पे किसी एक वस्तु का, एक, एक व्यक्ति का अधिकार हो। अब बताओ रेलवे है, है ना, तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि जो फर्म है दोस्तों, फर्म जो होगा वो क्या होगा बताओ, एक प्रकार से प्राइस मेकर होता है। क्या होता है बताओ, एक प्रकार से प्राइस मेकर होगा, है ना। तो यहाँ पे एक प्रकार से व्यापारी जो होता है वो, या इसको इस तरीके से समझो, सबसे पहली बात तो एक का अधिकार मतलब क्या, सिंगल सेलर, है ना। सिंगल सेलर, एक अकेला सेलर होगा, जैसे वहाँ बहुत सारे सेलर थे ना आलू बेचने वाले, यहाँ पे अकेला सेलर हो। रेलवे, रेलवे की जो सर्विसेज हैं उसको सप्लाई करने वाला एक अकेला है, वो सरकार, अन्य कोई रेलवे का सब्स्टिट्यूट नहीं है। अब रेलवे अपने मन से मूल्य निर्धारित करता है, वो बाजार से उसको कोई मतलब नहीं होता। प्राइस मूल्य है ना, मूल्य निर्धारक होता है इसमें, है ना, वहाँ पे मूल्य स्वीकार करता है, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे मूल्य निर्धारक होगा दोस्तों, ठीक है दोस्तों। चलो यहाँ पे <clears throat> क्या रेलवे का कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट है क्या? कोई प्रतिस्थापन वस्तु नहीं है इसका, तो नो क्लोज सब्स्टिट्यूट, इसका कोई भी सब्स्टिट्यूट उपलब्ध नहीं है। ट्रेन छूट गई तो जो ट्रेन छूट गई, कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट अवेलेबल नहीं है। चलो इसके बाद अगर मैं बात करूं, अगर क्लोज सब्स्टिट्यूट अवेलेबल नहीं है, एक सिंगल सेलर होता है, क्या आसानी से आप यहाँ पे एक, भाई एक बात बताओ, कल को अगर आपकी ट्रेन छूट जाएगी तो क्या आप नया दुकान खोल सकते हो? जैसे अगर मान के चलो कल आपको आलू बेचने वाला आलू नहीं देगा तो आप कल आलू की दुकान खोल सकते हो, बट अगर आपकी कल ट्रेन छूट गई तो क्या नया ट्रेन का, नया रेलवे स्टेशन का खुद का निर्माण कर सकते हो? नहीं। तो एक प्रकार से प्रवेश पे प्रतिबंध है भाई, प्रवेश पे क्या है, इस बाजार में प्रतिबंध है, कोई डाउट है क्या? चलो अब इसके बाद अगर मैं बात करूं, उसमें एग्जाम्पल की बात कर सकते हो, तो एग्जाम्पल की बात कर सकते हो, यहाँ पे क्या है बताओ, वो है रेलवे। क्या है एग्जाम्पल के में हमारे पास रेलवे है ना। अच्छा, इसमें क्या किसी प्रकार का कॉस्ट, एडवर्टीजमेंट कॉस्ट होता है क्या? इसमें भी किसी प्रकार का एडवर्टीजमेंट कॉस्ट नहीं होता, किसी भी प्रकार का प्रचार व प्रसार की कोई लागत नहीं लगती है। <clears throat> समझ गए, समझ गए नहीं समझ गए? तो ये कुछ हमारे पास मोनोपोली मार्केट के कुछ फीचर्स होते हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो फीचर्स होता है उसको बोलते हैं प्राइस डिस्क्रिमिनेशन। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर होता है, इसको बोलते हैं प्राइस डिस्क्रिमिनेशन, जिसको हिंदी में बोलते हैं मूल्य विभेद। आपको पता है रे, रेलवे वाले क्या करते हैं? रेलवे वाले एक ही, जैसे मान के चलो एसी की बोगी है, है ना, अगर एसी की बोगी में अगर मान के चलो कोई एक यंग आदमी है ना, यंग आदमी अगर ट्रैवल करेगा उसके लिए अलग किराया लेंगे, वही सीट, वही ट्रेन, वही सब कुछ, यंग आदमी के लिए अलग, फिजिकल, फिजिकल जो कोई मतलब विकलांग उकलांग है उसके लिए अलग किराया होगा, है ना, ओल्ड एज के लिए अलग किराया होगा, महिलाओं के लिए अलग कर किराया होगा, ड्यूटी पास के लिए अलग किराया होगा। तो भैया वही सीट है, सब चीज ट्रेन भी वही है, मगर क्या कर रहे हैं, अलग अलग लोगों से अलग अलग प्रकार का किराया वसूल रहे हैं। आप एग्जाम भी देते होगे, एग्जाम में जनरल की फीस अलग होती है, एससी की फीस अलग होती है, एसटी की फीस अलग होती है, ओबीसी की फीस अलग होती है, है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, तो एक प्रकार से जो मूल्य विभेद है, मूल्य विभेद क्या होगा, एक प्रकार से दोस्तों ये हमारे पास एक मोनोपोली मार्केट, एकाधिकार बाजार का सबसे इंपॉर्टेंट फीचर्स है। एक बार ऐसा प्रश्न पूछा भी गया था कि जो मूल्य विभेद, प्राइस, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन होता है लोगों के साथ, वो किस बाजार में देखा जाता है? आंसर इस क्या, मोनोपोली मार्केट। कहाँ देखा जाता है? Monopoly market. अगला डिस्कस करें दोस्तों, अगला डिस्कस करते हैं। अगला बाजार होता है तीसरा, उसको बोलते हैं हमारे पास मोनोपोलिस्टिक। क्या बोलते हैं उसको? मोनोपोलिस्टिक बाजार, है ना, मोनोपोलिस्टिक मार्केट। दोस्तों मोनोपोलिस्टिक मार्केट क्या होता है इसको समझते हैं। अच्छा, इसमें ना थोड़ा सा मैं आपको ब्रीफ कर दे रहा हूँ, है ना। इसमें अगर मैं ए आर और एम आर का मैं कर्व बनाऊंगा ना, तो आपने दिमाग में थोड़ी देर के लिए रख लीजिएगा, ये हमारे पास एम आर हो गया, ये हमारे पास ए आर हो गया, ठीक है।
अभी आपको, हालांकि आपको ऐसा डायग्राम बनाने के लिए नहीं आएगा, बट आपको थोड़ा सा अपने दिमाग में रखना है कि इस डायग्राम में, मतलब इस diagram in the sense monopoly market में, मोनोपोली मार्केट में ए आर और एम आर का जो शेप होता है, ए आर और एम आर का जो shape, shape of A R and M R, दोस्तों शेप ऑफ ए आर और एम आर जो होता है वो स्टीपर इन शेप होता है। कैसा होता है? स्टीपर इन शेप होता है। फिर से सुन लो, जो shape of M R and M R होता है वो कैसा होता है? स्टीपर। स्टीपर मतलब क्या होता है? ओरिजिन से बिल्कुल लगा हुआ, और ओरिजिन से लगा हुआ होता है, बिल्कुल स्टीपर होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कोई भी क्लोज सब्सटीट्यूट अवेलेबल नहीं होता, क्लोज सब्सटीट्यूट गुड्स अवेलेबल नहीं होता, कोई भी एक प्रकार से कोई भी किसी प्रकार का क्लोज सब्सटीट्यूट गुड्स अवेलेबल नहीं होता। ये मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है कि कोई प्रतिस्थापन वस्तुएं कौन से होते हैं जो एक के एक जो है दूसरे को रिप्लेस कर सकती, तो प्रतिस्थापन वस्तु होती है। तो कोई भी क्लोज सब्सटीट्यूट गुड्स अवेलेबल नहीं होता, इसलिए दोस्तों क्या होता है, एक यहीं कहीं ना कहीं जो ए आर और एम आर जो होता है वो कहीं ना कहीं क्या होता है, एक स्टीपर इन शेप होता है। आगे डिस्कस करें, अगला जो डायग्राम है उसको बोलते हैं मोनोपोलिस्टिक मार्केट। क्या बोलते हैं दोस्तों? Monopolistic market. अब यहाँ पे मोनोपोलिस्टिक मार्केट क्या होता है आज समझते हैं। क्या होता है मोनोपोलिस्टिक मार्केट, बता दो भाई। हम्म, अच्छा चलो भाई, मोनोपोलिस्टिक मार्केट क्या होता है? मोनोपोलिस्टिक मार्केट क्या होता है? ये सबसे इंटरेस्टिंग मार्केट है, सबसे इंटरेस्टिंग मार्केट जो लगती है मुझे वो यही लगती है, है ना। अभी तक तो ठीक है, जब तक हम लोग पढ़ाई करते, अभी सबसे इंटरेस्टिंग मार्केट लगती है ये। पता है क्या इस, इस मार्केट की क्या खास बात है? इस मार्केट की खास बात यह है, जैसे इस मार्केट में भी बहुत सारे बायर और बहुत सारे सेलर होते हैं। आप सुबह उठते हो, सुबह उठने के बाद अगर मैं आपसे पूछूं कि किस साबुन से नहाते हो, तो मुझे पता है ऐसे बहुत सारे विद्यार्थी हैं, चलिए कमेंट करिए आप सुबह उठ के कौन कौन किस किस साबुन का उपयोग करता है। तो कोई कहेगा सर जी लक्स, कोई कहेगा सर जी डेटॉल, कि कोई कहेगा सर जी आ, वो पतंजलि बाबा वाला, कोई कहेगा सर जी वो संतूर, कोई कहेगा सर जी लाइफ बॉय, सर कोई कहेगा सर आ, मतलब कोई मतलब लोकल छोटा मोटा कोई साबुन। मतलब इतने सारे सर ब्रांड है, इतने सारे ब्रांड। कोई एक सेलर है क्या रेलवे की तरह? नहीं। कोई एक सेलर है क्या? नहीं। इसका मतलब क्या बहुत सारे सर सेलर हैं, और उस साबुन का उपयोग करने वाला कोई एक व्यक्ति है क्या? नहीं, बहुत सारे बायर हैं। तो बहुत सारे सेलर, बहुत सारे बायर हैं, पक्का ना। तो ये भी एक ऐसी मार्केट हुई जहां पे मैं बोल सकता हूं क्या, ये भी एक ऐसी मार्केट हुई कि जहां पे बहुत ही ज्यादा लार्ज नंबर ऑफ क्या है दोस्तों, लार्ज नंबर ऑफ बायर्स हैं और लार्ज नंबर ऑफ क्या है दोस्तों, सेलर हैं। ये भी एक ऐसी बाजार, एक ऐसी मार्केट हुई जहां पे लार्ज नंबर ऑफ बायर्स और लार्ज नंबर ऑफ सेलर्स हुए। समझ में आ गया दोस्तों। इसके बाद दूसरा, अच्छा एक बात मुझे बताओ, इसमें जो व्यापारी होगा अब क्या करता है, इसमें प्राइस टेकर होगा या प्राइस मेकर होगा, मुझे बताओ। अब एक मेरी छोटी सी कहानी समझना, समझना। मान के चलो एक मैं नया साबुन का निर्माण कर रहा हूं, मैं एक बाजार में एक बेहतरीन सा साबुन लेके आ रहा हूं। चलो जैसे ही मैं एक बाजार में बेहतरीन सा साबुन लाऊंगा तो उस केस में मैं क्या करूंगा, तो उस केस में सबसे पहले देखूँगा कि ऑन एन एवरेज औसतन जितने भी जो साबुन जो चल रहे हैं वो बाजार में कितना, कितना क्या उनकी कीमत है। तो सबसे पहले मैं बाजार में एक सर्वे करूँगा और सर्वे करने के बाद मैं ये देखूँगा कि बाजार में साबुन की कीमत औसतन कितनी चल रही है। तो मैंने देखा बाजार में जो साबुन की कीमत चल रही है औसतन 25 से 30 रुपए की चल रही है। कोई 25 का है तो कोई 30 का है, तो मतलब एक प्रकार से 25 से 30 रुपए। तो मुझे बाजार से एक मुझे आइडिया मिला, मैंने एक बाजार से एक कीमत का आइडिया लिया, कीमत को मैंने बाजार से स्वीकार किया, तो मैं प्राइस टेकर हुआ, हुआ ना, प्राइस टेकर हुआ क्योंकि मैंने बाजार से आइडिया लिया। और फिर मैं देखूँगा कि मेरी क्वालिटी क्या है, मैं कैसे अपने कॉम्पिटिटर को बीट करूँगा, कैसे मैं कॉम्पिटिटर को अपने मतलब हराऊँगा, कैसे मैं अधिक से अधिक सेल करूँगा। उस क्वालिटी और उस सारी मेरी स्ट्रैटेजी को देखते हुए मैंने एक अपनी कीमत सेट की अट्ठाईस रुपये। मैंने अपनी कीमत सेट की क्या अट्ठाईस रुपए। तो मैं अभी कीमत बना भी रहा हूँ, कीमत निर्धारण भी मैं कर रहा हूँ अट्ठाईस, और मैंने बाजार से स्वीकार भी किया, तो मैं प्राइस टेकर भी हुआ और प्राइस मेकर भी हुआ। तो इस बाजार, इस प्रकार की मार्केट में जो व्यापारी होती है वो है ना, फर्म व्यापारी होता है, वो price taker and price maker दोनों होता है। वो व्यापारी जो होगा वो price taker and price maker दोनों ही होता है। चलिए बहुत बढ़िया। इसके बाद इसमें एक प्रकार से अगर मैं बात करूँ, इसमें एक प्रकार से हेट्रोजीनियस गुड्स अवेलेबल होते हैं। कौन से गुड्स होते हैं बताओ? हेट्रोजीनियस गुड्स। हेट्रोजीनियस गुड्स का मतलब क्या होता है? ऐसे वो गुड्स जिनका शेप, जिनका साइज, जिनका जिनका क्वालिटी या जिनका टाइप एक दूसरे से क्या होते हैं बताओ? जिनका अलग होते हैं, है ना। एक ऐसे गुड्स जिन जो बेसिकली जिनका जिन एक ऐसे वो दो गुड्स जिनका शेप, साइज, टाइप, क्वालिटी एक दूसरे से क्या होते हैं बोलो अलग होते हैं। जैसे अगर मैं क्वालिटी, जैसे एक बात बताऊँ, आज लक्स साबुन की बात करें, लक्स साबुन हो, हम्म, जैसे अगर मैं बात करूँ तो लक्स साबुन है, डेटॉल साबुन है, सब एक दूसरे की क्वालिटी भी, सब काम सबका एक ही है, नहाना से है ना, नहाना हाथ धोना इस तरीके के। तब अगर आपसे अगर आपसे कोई पूछे काम सबका एक ही है मगर सबकी क्वालिटी अलग है, भाई दो वस्तु की क्या सेम क्वालिटी हो सकती है क्या? आंसर नो। हो सकता है क्वालिटी अलग हो, अगर क्वालिटी सेम हो तो हो सकता है साइज अलग हो, अगर साइज और क्वालिटी सेम हो तो हो सकता है टाइप अलग हो, हो सकता है कि भाई एक प्रकार से उनको उसको बनाने का जो एक है ना फॉर्मेट है, जो एक प्रकार से उसकी बनाने का जो टाइप है वो अलग हो। तो दो वस्तु आपस में या तो शेप में अलग होंगे, या तो साइज में अलग होंगे, या तो क्वालिटी में अलग होंगे, तो होंगे, या तो टाइप में होंगे। किसी न किसी चीज में दो वस्तु आपस में अलग जरूर होते हैं, तो इसलिए ऐसे वस्तुओं को हम लोग हेट्रोजीनियस गुड्स बोला करते हैं। अच्छा, इसके बाद हमारे पास अगला जो फीचर्स आता है, इसमें बायर्स को इम्परफेक्ट नॉलेज होती है। क्या होती है? इम्परफेक्ट नॉलेज होती है। हम लोग क्या बोलते हैं, हम ना, है ना, इम्परफेक्ट नॉलेज होती है। अच्छा, इसी की वजह से है ना, इसमें बहुत सारा ह्यूज एडवर्टीजमेंट कॉस्ट, बहुत सारा एक प्रकार से प्रचार प्रसार प्रसार में लागत लगती है, बहुत सारा प्रचार प्रसार में लागत लगती है। इम्परफेक्ट नॉलेज का मतलब क्या होता है? मतलब क्या, कहीं ना कहीं अपूर्ण ज्ञान। इसको हिंदी में लिखिएगा, क्या बोलोगे? अपूर्ण ज्ञान। मतलब क्या, पूर्ण ज्ञान नहीं होता, इनको एक प्रकार से अपूर्ण ज्ञान होता है। क्या, अब एक बात बताओ, आपको अभी दिखाया जाता है क्या कि भैया फेयर एंड लवली का जो प्रचार आता है, अभी तो एक मिनट में लगाता है और सॉरी लगाते ही तुरंत ही दस सेकंड में गोरा हो जाता है। तो एक प्रकार से वो वो बंदा इस चीज़ को देख के ले लेता है। बंदा जाता है, वो पैकेट देखता है कितना मस्त पैकेट है, उस पैकेट को देख के ले लेता है। उसके लिए वो चीज़ है कि नहीं है, वो चीज़ मतलब वो बिल्कुल नहीं देख, वो देखता। कभी भी आप इंग्रेडिएंट मतलब उसमें क्या लिखा हुआ है, उस जो भी मतलब क्या क्या उसमें क्या क्या सामग्री उस वस्तु को बनाने में लगी हुई है, उससे क्या आपको लाभ होगा, क्या हानि होगा, क्या आप उसको देखते हो? नहीं देखते हो, देखते ही नहीं हो भाई। जब आप उसको देखते ही नहीं हो या आपको पता भी नहीं है कि उससे आपको क्या लाभ है या कितनी लाभ कितनी हानि होने होने वाली है, आपको बिल्कुल भी पता ही नहीं है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि उससे क्या होता है, एक प्रकार से आपको इम्परफेक्ट नॉलेज है, अपूर्ण ज्ञान है, बट आप उसका पैकेट देख के, आप उसकी मतलब एक प्रकार से उसको देख के, है ना, आप वो खरीद लेते हो, तो अपूर्ण ज्ञान होता है। ह्यूज एडवर्टीजमेंट कॉस्ट आप सभी को पता है, जैसे साबुन है, कैटरीना कैफ से प्रचार कराया जा रहा है, दीपिका पादुकोण से प्रचार कराया जा रहा है, ऑयल का, सोचो साबुन सर में लगाने वाले तेल, इतने सारे हेयर हेयर ऑयल उपलब्ध हैं, पता चलता है अमिताभ बच्चन जी से प्रचार कराया जा रहा है, तो क्या ये कम पैसा लेते होंगे क्या, करोड़ों में लेते होंगे पैसा। तो इसका मतलब, मतलब क्या हुआ क्या कि सामान को बेचने के लिए इस बाजार में बहुत सारा हमें प्रचार व प्रसार की लागत लगती है, कहीं ना कहीं एडवर्टीजमेंट कॉस्ट बहुत अधिक होती है दोस्तों, पक्का। अच्छा, इस तरीके से अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं क्या कि हमारे पास यहाँ भी हम लोग फ्री एंट्री एंड एग्जिट बोल सकते हैं, है ना, कि यहाँ पे भी आप आसानी से आ सकते हो और आसानी से भी यहाँ से जा सकते हो। मतलब आओ यहाँ पे आसानी से, कोई भी एक नई कंपनी आसानी से, जैसे पतंजलि बाबा जी हैं, अचानक आए और कोई भी नई फर्म जो है यहाँ से छोड़ के भी जा सकती है, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो आप आसानी से आ सकते हो, आप आसानी से जा सकते हो। ये हमारे पास कुछ क्या हो गए, ये तीन और तीन हमारे पास कुछ ऐसे फीचर्स भी हमने देखने को मिल गए। Large number of buyers and sellers होते हैं, price taker and price maker भी होता है, हेट्रोजीनियस गुड्स भी उपलब्ध होते हैं, इम्परफेक्ट नॉलेज होता है, अपूर्ण ज्ञान होता है एक प्रकार से, बहुत सारा एडवर्टीजमेंट कॉस्ट भी लगता है और आसानी से आके आसानी से हम लोग जा सकते हैं। समझ गए दोस्तों। नेक्स्ट आइए हम लोग बात करते हैं। अच्छा, इसमें हमारे पास चूंकि सब्स्टिट्यूट गुड्स उपलब्ध होता है, ओ माय गॉड क्या हो गया, ठीक है, इसमें क्या होता है हमारे पास सब्स्टिट्यूट गुड्स उपलब्ध होता है। इस वजह से अगर मैं इस केस में अगर मैं इसका डायग्राम ड्रॉ करूं, देखिए इस केस में चूंकि इसमें सब्स्टिट्यूट गुड्स उपलब्ध होता है दोस्तों, और चूंकि सब्स्टिट्यूट गुड्स उपलब्ध होता है इस वजह से अगर मैं इसका डायग्राम ड्रॉ करूं तो यहाँ पे क्वांटिटी हो गया और यहाँ पे हमारे पास देखो क्या ये प्राइस हो गया आना या क्वांटिटी, और इसको हम लोग यहाँ पे ए आर और एम आर डाल दिया, यहाँ पे क्वांटिटी और यहाँ पे क्या डाल दिया ए आर और एम आर डाल दिया। तो अगर मैं इस केस में अगर मैं ड्रॉ करूँ दोस्तों, समझना ध्यान से, तो हमारे पास ये क्या हो गया, तो ये हमारे पास एम आर हो गया, ये हमारे पास एम आर हो गया, और ये क्या हो गया दोस्तों हमारे पास, या इसको इस तरीके से करो, ये हमारे पास एम आर हो गया, ठीक है, और ये हमारे पास ए आर हो गया। क्या हो गया, ए आर और एम आर हो गया। इस केस में दोस्तों ये हमारे पास A R and M R जो होता होता, होता है ये एक फ्लैटर इन शेप होता है। कैसा होगा दोस्तों, ए आर और एम आर ये फ्लैटर इन शेप। फ्लैटर मतलब क्या, ये ओरिजिन से बहुत ज़्यादा क्या होता है, दूर होता है। अगर मैं मोनोपोली की याद करूँगा तो मोनोपोली में यही जो ए आर एम आर जो बनाया था एकदम ओरिजिन के नज़दीक बनाया था, याद करिए ओरिजिन से एकदम नज़दीक बनाया था। बट ये हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, क्योंकि मोनोपोली में कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है, मोनोपोली में कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है, कोई भी उपलब्ध हमारे पास कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है। ट्रेन छूट गई तो ट्रेन छूट गई दोस्तों, बट हमारे पास मोनोपोलिस्टिक में क्या होता है, हमारे पास यहाँ पे सब्स्टिट्यूट उपलब्ध होता है, सब्स्टिट्यूट उपलब्ध होता है। इस वजह से हमारे पास कहीं ना कहीं, मतलब अगर आपके पास लाइफ बॉय नहीं है तो डेटॉल ले सकते हो, डेटॉल नहीं है तो लक्स ले सकते हो, लक्स नहीं है तो आप पतंजलि बाबा वाले ले सकते हो, वो नहीं है तो संतूर ले सकते हो। बहुत सारे वाइडर ऑप्शन है, बहुत सारे चॉइसेस हैं। तो चूंकि उपलब्ध है इस वजह से हमारे पास यहाँ पे इसका जो शेप होता है वो फ्लैटर होता है। कैसा होता है बताओ, एक प्रकार से फ्लैटर इन शेप होता है। तो कई बार ये भी एग्जाम में पूछा सक-, पूछा जा सकता है कि भैया इसका जो शेप है ए आर और एम आर का वो स्टीपर इन शेप है या फ्लैटर इन शेप है। समझ गए दोस्तों, आगे बढ़ें। चलो यहाँ तक सारी कहानी आप सबको बिल्कुल अच्छे तरीके से क्लियर हो रही है। अगर कोई डाउट है तो आप लोग मुझे ज़रूर बताएं। नेक्स्ट हम लोग अब डिस्कस करेंगे क्या, अगला जो पॉइंट है उसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है। अगला जो पॉइंट है उसको, अगला जो मार्केट है उसका नाम है ओलिगोपोली मार्केट। एक अगला जो मार्केट है उसका नाम है ओलिगोपोली मार्केट, ठीक है। आपका इसको बोलते हैं अल्पाधिकार बाजार। क्या बोलते हैं, अल्पाधिकार बाजार। अच्छा, इसमें जो हमारे पास देखा जाए, इसमें जो व्यापारों की जो संख्या होती है बहुत कम होती है, बहुत अधिक नहीं होती, बहुत बहुत अधिक भी नहीं होती और बिल्कुल एक नहीं होती। जैसे मोनोपोली में क्या था, एक सेलर था, है ना, और परफेक्ट कंपटीशन में क्या था, बहुत सारे, मोनो, मोनोपोलिस्टिक में क्या था, बहुत सारे। अच्छा एक बात समझो, आपके मन में अगर प्रश्न ये चल रहा है, सर आपने परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में बताया बहुत सारे बायर बहुत सारे सेलर होते हैं, मोनोपोलिस्टिक में बताया सर बहुत सारे बायर बहुत सारे सेलर होते हैं, तो सर अंतर क्या है? भाई परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में अगर 100 बायर और 100 सेलर हैं तो मोनोपोलिस्टिक मार्केट में हमारे पास हो सकता है कि 70 बायर और 70 सेलर हों। मतलब मोनोपोलिस्टिक मार्केट में जो बायर और सेलर की जो संख्या होती है परफेक्ट कंपटीशन मार्केट से कम होती है। क्या से होती है? परफेक्ट कंपटीशन मार्केट से कहीं ना कहीं कम होती है। ये समझ लेना अपने दिमाग में, ठीक है। चलो नेक्स्ट बात करते हैं ओलिगोपोली मार्केट में। होते तो दोनों में ज़्यादा अधिक होते हैं, बट कहीं ना कहीं परफेक्ट वहां पे उससे कंपेरेटिवली कम होती है ओलिगोपोली मार्केट में, अल्पाधिकार बाजार में। इसकी क्या खास बात होती है समझो। सबसे पहली बात, इसमें सबसे जो सेलर होते हैं वो बहुत, मतलब जो व्यापारी होते हैं उनकी संख्या बहुत ज़्यादा कम होती है, बहुत अधिक नहीं होती, बहुत कम होती है। बट वो कम तो हैं, जैसे शेर की संख्या देश में शेर और चीता कम होते हैं। आज हिरण आपको बहुत मिल जाएंगे, मछली बहुत मिल जाएगी, बट है ना, कुत्ते जो बहुत मिल जाएंगे, मगर अच्छा मैं इसका कंपैरिजन नहीं कर रहा हूँ, I am so sorry, मैं आपको समझाने के लिए आपको बता रहा हूँ। शेर और चीते की संख्या बहुत कम है। इसी तरीके से आप समझो कि बाजार में, ओलिगोपोली मार्केट में जो ऐसे व्यापारी जो बहुत बड़े व्यापार हैं, बहुत बड़े फर्म्स, बिग फर्म्स, सीमेंट की इंडस्ट्री, हेलीकॉप्टर बनाने की इंडस्ट्री, एरोप्लेन बनाने की इंडस्ट्री, है ना, गोला बारूद बनाने की इंडस्ट्री हो गई, है ना, एयरटेल टेलीकॉम इंडस्ट्री हो गई, ऑटोमोबाइल की इंडस्ट्री हो गई, तो इनकी संख्या तो कम है मगर ये हैं बहुत बड़े बड़े इंडस्ट्री। ऐसे इंडस्ट्री ओलिगोपोली मार्केट में आते हैं। तो हम लोग बोल सकते हैं क्या कि फ्यू सेलर हैं, फ्यू सेलर हैं, बट है ना, आ, ये जो ये क्या होता है बताओ, ये बिग फर्म्स होती हैं, बहुत बड़े बड़े ये व्यापार होते हैं, पक्का बहुत बड़े बड़े ये व्यापार होते हैं, बहुत बढ़िया। इसमें सर जैसे वहाँ पे प्राइस कंपटीशन, मतलब सॉरी यहाँ पे, वहाँ पे क्या था, कोई प्राइस टेकर है तो कोई प्राइस मेकर है, यहाँ पे प्राइस का कोई लेना देना नहीं है, यहाँ पे कोई प्राइस कंपटीशन है ही नहीं, नो प्राइस कंपटीशन, है ना, नॉन प्राइस कंपटीशन। अब सर ये नॉन प्राइस कंपटीशन का मतलब क्या होता है? नॉन प्राइस कंपटीशन का मतलब ये हुआ, इस बाजार में कोई भी कीमत का, कोई भी कीमत प्रतिस्पर्धा नहीं की जाती। ऐसा नहीं, जैसे मान के चलो अगर मैं बात करूं कि कोई आ, आप आपका भी काम है हेलीकॉप्टर बनाना, मेरा भी काम है हेलीकॉप्टर बनाना। आप एक हेलीकॉप्टर सौ करोड़ का बेच रहे हो तो मुझे भी उसी हेलीकॉप्टर को सौ करोड़ का ही बेचना पड़ेगा। हाँ, मैं आपके बनाने, जो हमारी जो बाजार में जो कीमत हम बेच रहे हैं उस कीमत पे हम कोई भी किसी प्रकार का कोई कंपटीशन नहीं करेंगे, ठीक है। ये कोई वो नमक और नमक और हम लोग बोलते हैं नींबू नहीं है, नमक और नींबू और तेल नहीं है कि भैया दस रुपये में कम करके हमने बेच दिया, है ना, या दो रुपये कम करके हमने बेच दिया, ऐसा नहीं करना। ये बहुत बड़ी बहुत बड़े फर्म्स होते हैं, ये नॉन प्राइस कंपटीशन, प्राइस में कोई भी अपने साथी से कोई कंपटीशन नहीं करते। यहाँ ये कह सकते हैं कि हमारे यहाँ से जो हेलीकॉप्टर लेगा हम उसको फ्री में, हम उसको कुछ हेलीकॉप्टर की कुछ टिकट दे सकते हैं, मतलब ऐसा कुछ करके, मतलब नॉन प्राइस कंपटीशन, उसको गिफ्ट दे सकते हैं, मूवी टिकट दे देंगे, है ना, फ्रिज एसी कूलर दे देंगे, टीवी दे देंगे। कंपटीशन नॉन प्राइस का होगा। आप देखो, देखते होगे जो गाड़ियाँ वाले, जब हम गाड़ी निकालने जाते होगे तो वहाँ पे लगता है लकी ड्रॉ में आपका नंबर आएगा तो टीवी मिलेगा, फ्रिज मिलेगा, एसी मिलेगा, ऐसा कुछ करके। तो क्योंकि वहाँ पे प्राइस कंपटीशन नहीं होता, नॉन प्राइस कंपटीशन होता है, पक्का दोस्तों। अब इसके बाद अगर मैं बात करूं यहाँ पे, है ना, नॉन प्राइस कंपटीशन के साथ यहाँ पे जो फर्म होती हैं, यहाँ पे जो व्यापारी होते हैं ना, फर्म होते हैं, वो इंटरडिपेंडेंट होते हैं। क्या होते हैं? इंटरडिपेंडेंट होते हैं दोस्तों। जो व्यापारी होते हैं इंटरडिपेंडेंट टू ईच अदर, जो फर्म में या जो व्यापारी होते हैं एक दूसरे पर निर्भर होते हैं भाई। इसमें जो व्यापारी जो फर्म होते हैं ना, वो एक दूसरे पर क्या होते हैं? निर्भर होते हैं। अब कहोगे सर जी एक दूसरे पर निर्भर होने का मतलब क्या होता है? इसमें जो व्यापारी होते हैं वो एक दूसरे पर निर्भर होते हैं।
इंटरडिपेंडेंट होते हैं। मतलब क्या हुआ कि अगर एक व्यापारी अगर अपना कीमत, अपने वस्तु की कीमत बढ़ा रहा है तो दूसरा व्यापारी अपनी वस्तु की कीमत बढ़ाता है, अगर वो अपनी वस्तु की कीमत घटाता है तो दूसरा व्यापारी भी अपनी वस्तु की कीमत घटाता है। तो एक दूसरे पे क्या होता है बताओ, एक प्रकार से इंटरडिपेंडेंट होते हैं, कार्टल्स फॉर्म करते हैं। क्या करते हैं बताओ, यहाँ पे ये कहीं ना कहीं फॉर्मेशन ऑफ कार्टल, मतलब कार्टल्स के जरिए काम करते हैं। एक फॉर्मेशन ऑफ कार्टल्स मतलब क्या, एक ग्रुप बना के वो अपने क्या करते हैं बताओ, कीमतों का एक ग्रुप निर्धारित, कार्टल्स मतलब क्या, एक ग्रुप में काम करते हैं। जैसे ऑटोमोबाइल का एक अलग ग्रुप है, है ना, ऑयल जो ऑयल मैन्युफैक्चरिंग है ना, सॉरी ऑयल जो निकालते हैं, सॉरी मैन्युफैक्चरिंग नहीं, ऑयल जो निकालते हैं, रिफाइन करते हैं, उसके अलग जो पांच वो हैं। तो आ, इस तरीके से हमारे पास क्या है बताओ, एक कहीं ना कहीं एक ग्रुप बनाए हुए हैं और ग्रुप के जरिए वो क्या करते हैं बताओ, ये काम करते हैं। अच्छा नेक्स्ट क्या होता है बताओ, फ्यू सेलर्स होते हैं बट बिग बिग फर्म्स होते हैं। अब यहाँ पे मतलब एक प्रकार से प्रतिबंध, रेस्ट्रिक्टेड एंट्री, रेस्ट्रिक्टेड एंट्री मतलब क्या, कहीं ना कहीं प्रवेश में निषेध। आप क्या आसानी से प्रवेश निषेध, क्या आप सुबह उठ के, जैसे आप सुबह उठोगे बोलोगे भैया सुबह उठते ही क्या नया कंपनी खोल सकते हो क्या, इसमें हेलीकॉप्टर बनाना स्टार्ट कर दोगे क्या? नहीं। तो एक प्रकार से आपको प्रवेश निषेध, बहुत आसानी से आप यहाँ पे आप एंट्री नहीं कर सकते, प्रवेश निषेध है। क्यों? क्योंकि आपको यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा अधिक पूंजी चाहिए, ह्यूज कैपिटल, अधिक पूंजी चाहिए। और अधिक पूंजी ही नहीं, आपको अपना खुद का क्या चाहिए, आपको खुद का अपना पेटेंट चाहिए। क्या चाहिए? पेटेंट चाहिए। आपके पास अपना खुद का पेटेंट होना चाहिए, खुद बहुत अधिक पूंजी चाहिए, जो कि पॉसिबल नहीं है, संभव नहीं है एक आम इंसान के लिए आसानी से प्रवेश लेना। ठीक है भाई, नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ कुछ एग्जाम्पल के जरिए, कुछ एग्जाम्पल के जरिए अगर मैं बात करूँ, जैसे हमारे पास ये कुछ सीमेंट इंडस्ट्री हो गई, सीमेंट इंडस्ट्री हो गई दोस्तों। फिर इस तरीके से हमारे पास <clears throat> टेलीकॉम इंडस्ट्री हो गई, सीमेंट इंडस्ट्री हो गई, सीमेंट इंडस्ट्री हो गई, टेलीकॉम इंडस्ट्री हो गई, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री हो गई, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री हो गई दोस्तों, ठीक है, इत्यादि इत्यादि, ठीक है, या हेलीकॉप्टर इंडस्ट्री हो गई, ठीक है, हेलीकॉप्टर, हेलीकॉप्टर इंडस्ट्री हो गई, या हमारे पास है ना, ठीक है, ऐसे जो इंडस्ट्रीज होते हैं हमारे पास वो क्या होते हैं बताओ, ओलिगोपोली मार्केट में आता है। अच्छा यहाँ पे एक बात बताओ, अभी हमने आपको डिमांड चैप्टर पढ़ाया है, याद करिए, अभी हमने आपको डिमांड चैप्टर पढ़ाया है, अभी याद करिए हमने आपको डिमांड चैप्टर में क्या पढ़ाया है, बोलो, हमने आपको डिमांड चैप्टर में क्या पढ़ाया है, प्राइस घटेगी डिमांड बढ़ेगी, प्राइस बढ़ेगी डिमांड घटेगी, यही पढ़ा है ना। तो बट यहाँ पे भाई प्राइस की वजह से हम, मतलब प्राइस के आधार पर डिमांड हम लोग बनाते थे, डिमांड का जो बनाते थे प्राइस के आधार पर बनाते थे। बट यहाँ पे तो प्राइस का कोई कंपटीशन ही नहीं है, कोई कंपटीशन ही नहीं है यहाँ पे प्राइस का। तो जब प्राइस का कोई, जब कोई कंपटीशन नहीं है तो क्या डिमांड कर्व डिटरमाइन कर सकते हैं क्या? नहीं। जब प्राइस का जब कोई कंपटीशन नहीं है दोस्तों तो डिमांड कर्व डिटरमाइन नहीं कर सकते। तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ क्या कि दोस्तों इस पर्टिकुलर बाजार में हमारे पास डिमांड कर्व डिटरमाइन नहीं हो सकता। Demand curve Not determine. समझ में आ गया? तो इस केस में डिमांड का डिटरमाइन नहीं होगा। अच्छा, अगर सर हम डिटरमाइन करना भी चाहें तो सर क्या होगा? अगर डिटरमाइन करना चाहें तो एक जो शेप होता है उस डिमांड कर्व का वो होता है किंक्ड डिमांड कर्व। तो ओलिगोपोली मार्केट में का ओलिगोपोली मार्केट में जो शेप होता है डिमांड कर्व का वो कैसा होता है? Kinked demand curve. अब किंक्ड डिमांड कर्व कैसा होता है आइए समझ, समझते हैं, आइए समझते हैं किंक्ड डिमांड कर्व कैसा होता है। समझो ये ऐसा होगा, ठीक है, और इस तरीके से हमारे पास ये और ये इस तरीके से ये जो डिमांड कर्व आई है, ये डिमांड कर्व, ये जो पॉइंट जो किंक्ड थोड़ा सा नुकीला निकला हुआ है ना, ये ओपी ओक्यू, ये जो थोड़ा सा नुकीला निकला हुआ है ना, इस नुकीला निकला जो हुआ है उसी को हम लोग क्या बोल देंगे? किंक्ड डिमांड कर्व बोल देंगे। क्या नाम देंगे बोलता हूँ? किंक्ड डिमांड कर्व नाम दे देंगे। समझ गए दोस्तों, किंक्ड डिमांड कर्व हमने नाम दे दिया। ये हमारे पास ओलिगोपोली मार्केट के कुछ फीचर्स हैं, आप लोग देख सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट फीचर्स है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं। अब आज की क्लास यहीं पे खत्म होती है, ठीक है दोस्तों। आज हमने क्या पढ़ा, क्या सीखा, आइए एक बार थोड़ा सा क्विकली, सबसे पहले क्लास को खत्म करने से पहले मैं आपको पूरा का पूरा एक मिनट का मैं आपको पॉज देता हूँ। एक मिनट में आपको कोई भी डाउट, कोई भी दिक्कत है, प्लीज जल्दी क्विकली मुझे बताइए कमेंट में। जो भी आपके डिमांड है मैं उस सभी डिमांड को मैं पूरा करूंगा। जल्दी से फास्ट सभी लोग कमेंट करके बताइए, मैं उस पूरी डिमांड को पूरा करूंगा। मैं चाहता हूं जल्दी से फास्ट मेरे सभी विद्यार्थी एक बार जल्दी से कमेंट करके बताएं, जल्दी से, कम ऑन फास्ट। चलिए मैं सभी का कमेंट देख रहा हूं। स्टूडेंट जल्दी बताइए फास्ट, कम ऑन। चलिए कोई भी डाउट है तो आप लोग अभी तुरंत रिवर्ट करिए। चलिए बहुत बढ़िया। सो, अभी मैंने देख लिया। सो, उम्मीद करता हूँ बहुत बढ़िया, कोई डाउट नहीं है। सो, दोस्तों हमने लगभग लगभग कितने चैप्टर किए? सबसे पहला पढ़ा पढ़ा सबसे पहला हमने पढ़ा डिमांड, फिर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, फिर सप्लाई, फिर इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई, फिर हमने आपको पढ़ा फॉर्म्स ऑफ मार्केट। ये पांच चैप्टर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत अधिक ज़रूरी है ये पांच चैप्टर, ठीक है। अब मैं कोशिश करूँगा कि एक और सीरीज़ आप लोगों के लिए लेके आऊँ, जिसमें जो अभी जो रिमेनिंग जो बचे हैं, जो पाँच चैप्टर हैं, रिमेनिंग जो कुछ बचे हमारे पास चैप्टर्स हैं, उन पाँच उनको भी हम लोग क्या कर पाएँ, उसको भी हम लोग ख़त्म कर दें, ठीक है। इसी तरीके से हम लोग उनका भी रिविजन कर देंगे। बाकी हमने क्वेश्चंस तो कर ही लिया है। सेशन कैसा लगा दोस्तों, आप सब लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा, क्योंकि आपके अच्छे कमेंट्स टीचर्स को मोटिवेट करते हैं और ऐसे ही धुआंधार मास्टर सीरीज लाने के लिए कहीं ना कहीं और अच्छा हमें लगता है कि ठीक है कुछ और लाया जाए आप लोगों के लिए। तो दोस्तों प्लीज़ आप लोग प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है, कैसा लगा सेशन, इस पूरी मेहनत को आप लोग मुझे ज़रूर बताना कि पूरे पाँच चैप्टर हमने पूरे बहुत क्विकली किया। तो जैसा भी लगा हो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, अगर किसी स्टूडेंट को अगर कोई प्रॉब्लम लग रहा है तो वो टू एक्स में जाके इन सभी पाँचों चैप्टर को मैंने बहुत डिटेल में समझा रखा है, ठीक है। अब सोचो ये जो पाँच चैप्टर मैंने पढ़ाया है, लगभग अब अगर आप यूट्यूब पे मेरी वीडियो देखोगे तो लगभग पंद्रह से बीस, पंद्रह से सोलह घंटे में पढ़ाया है। तो पंद्रह से सोलह, कहाँ पंद्रह से सोलह घंटा और कहाँ दो घंटे, तो उस पंद्रह से सोलह घंटे को मैंने पूरा का पूरा दो घंटे में निचोड़ के दे दिया आपको, ठीक है। तो दोस्तों थोड़ा सा स्पीड होगा, इस बात को आप जेन्युइनली समझ पाओगे मेरी बात, बट अगर आपको करना है तो आप जाके वहाँ से अच्छे तरीके से देख सकते हैं। बट अगर आपको क्विकली रिवीजन करना है, क्योंकि आपका एग्जाम है तो आपको बहुत अच्छे तरीके से सब, सब कुछ पढ़ा होगा, ये मैं सोच के पढ़ा रहा हूँ कि आपने सब कुछ पढ़ लिया होगा, बस आपको एक रिवीजन की जरूरत है। तो वो मास्टर सीरीज मैंने आपको रिवीजन के जरिए मैंने आपको दिया है, इसकी पीडीएफ मैं डलवा दूँगा। बट अगर आप चाहते हैं इसकी पीडीएफ भी डले और साथ के साथ पीडीएफ पूरा कंक्लूजन के साथ आप लोग लें, कमेंट जरूर करके बताएँ दोस्तों कि क्लास कैसी लगी। थैंक यू सो मच, तहे दिल से शुक्रिया। आप सभी बंधुओं का तहे दिल से आभार करता हूं। बेहतरीन तरीके से जोरों शोरों के साथ अपनी तैयारी लगा, लगाइए और सिलेक्शन लेके दिखाइए। थैंक यू सो मच। जय हिंद सभी को दोस्तों।